हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Doubtnut Learn and Fun पर। एंड uh, जैसे कि आप लोगों को सभी को पता है, हम लोगों ने एक One Shot शुरू करा था, that is of evolution. उसका पार्ट वन आप लोगों के पास जा चुका है। अब यहाँ पे हम लोग पार्ट टू का डिस्कशन करेंगे। थोड़ी सी तबीयत खराब है तो आवाज़ अजीब सी आएगी, तो एडजस्ट कर लेना। पार्ट वन का एक बारी मैं आपको कह सकते हैं प्रीकैप दे देता हूँ कि हम लोगों ने क्या क्या पढ़ा था पार्ट वन के अंदर। इंट्रोडक्शन देख लेते हैं हम लोगों ने कि evolution क्या होता है। ओके, हम लोगों ने फिर उसके बाद evolution के बाद थ्योरी ऑफ लाइफ या कह सकते हैं ओरिजिन ऑफ लाइफ के बारे में कुछ थ्योरीज देखी थी, जैसे कि बिग बैंग थ्योरी हो गया हमारा। And after the origin of universe हम लोगों ने डिस्कशन किया था कि ओरिजिन ऑफ लाइफ कैसे हुआ है। तो ओरिजिन ऑफ लाइफ के रिगार्डिंग भी हम लोगों ने कुछ थ्योरीज कवर करी थी एंड उन थ्योरीज को अच्छे तरीके से हम लोगों ने समझा था। थ्योरी ऑफ स्पेशल क्रिएशन हो गया, स्पॉन्टेनियस जनरेशन हो गया एंड बायोजेनेसिस एक्सपेरिमेंट पैशर का देखा था हम लोगों ने, पैनस्पर्मिया थ्योरी हो गया और उसके बाद मॉडर्न थ्योरी ऑफ evolution देखा था। And modern theory of evolution का हम लोगों ने केमिकल एक्सपेरिमेंट भी जो था, ठीक है, वो सब कुछ स्टडी किया था अच्छे तरीके से। और उसके बाद मॉडर्न थ्योरी ऑफ evolution के अंदर हम लोगों ने बहुत सारी चीज़ें पढ़ी थी। Evolution ऑफ लाइफ फॉर्म्स के अंदर हम लोगों ने थ्योरीज देखी थी, है ना। यहीं पे नेचुरल सिलेक्शन के बारे में डार्विन ने थोड़ी बहुत बातें करी थी जब अपने सी वॉइस पे गए थे। एंड फिर यहाँ पे हमारा एक बायोलॉजिकल कह सकते हैं एम्ब्रियोलॉजिकल सपोर्ट भी आता है फॉर evolution. फिर हम लोगों ने एविडेंसेस ऑफ evolution देखे थे कि क्या क्या एविडेंसेस हैं evolution के, जहाँ पे हम लोगों ने फॉसिल्स के बारे में डिस्कशन किया था, फॉसिल्स की कैसे एज कैलकुलेट कर सकते हैं, वो सारी चीज़ें देखी थी। ये रहा embryological support for evolution, Ernst Haeckel की जो एक थ्योरी थी। उसके बाद कंपैरेटिव एनाटॉमी एंड मॉर्फोलॉजी के अंदर हम लोगों ने होमोलोगस एंड एनालोगस का डिस्कशन किया था। सो, ये अभी तक का बेसिक टॉपिक्स हैं जो हमारे पार्ट वन में कवर हो चुके हैं। अगर किसी बच्चे ने पार्ट वन नहीं देखा है तो पार्ट वन देख लेना। Now this is part two. Part two के अंदर भी हम लोग इंपॉर्टेंट टॉपिक्स कवर करने वाले हैं तीन, ठीक है। वो कौन कौन से अभी आपको टाइम के साथ पता लग जाएंगे। इनमें से सबसे पहला टॉपिक होने वाला है हमारा आज का, that is adaptive radiations. So atavism वगैरह एंड एविडेंस फ्रॉम कनेक्टिंग लिंक्स, ये सारी कनेक्टिंग लिंक्स आप लोगों को बता दी गई थी। Now it's time for the adaptive radiation. क्या होता है Adaptive Radiation, क्या नहीं है, अच्छे तरीके से पूरा डिटेल डिस्कशन हम लोग करने वाले हैं और कोशिश करेंगे कि इस One Shot को ज़्यादा लंबा ना करें, दो से तीन पार्ट्स में फिनिश कर दें। सी Adaptive Radiation जो है, अगर मैं इसको <clears throat> simple terms में बोलूं तो it is like a divergent evolution. Divergent evolution क्यों? क्योंकि यहाँ पे एक कह सकते हैं पर्टिकुलर स्पीसीज होती है, उसके डिफरेंट ऑर्गेनिजम्स, मतलब कह सकते हैं पर्टिकुलर स्पीसीज के जो इंडिविजुअल्स होते हैं डिफरेंट हैबिटेट में जाते हैं एंड वो इवॉल्व करते हैं अकॉर्डिंग टू the habitat, ठीक है। सबसे अच्छा एग्जाम्पल जो हम Adaptive Radiation में पढ़ते हैं that is of finches. Darwin ने गैलापेगस आइलैंड्स के अंदर कुछ फिंचेस के साथ वर्क किया था, या कह सकते हैं उनको ऑब्जर्व किया था। ऑब्जर्व किया तो उनको बहुत सारी चीजें देखने को मिली। क्या क्या देखने को मिली उसके बारे में डिस्कशन करते हैं हम लोग। जैसे यहाँ पे देख लो पहले एक बारी। सो गैलापेगस आइलैंड्स के अंदर या गैलोपेगोस भी कह सकते हैं, आइलैंड के अंदर डार्विन अडेप्टिव रेडिएशंस के बारे में पढ़ रहे थे, कह सकते हैं उनको एक कंडीशन देखी। उसमें क्या कंडीशन देखी, वहाँ पे उनको छह तरीके की फिंचेस दिखी। Okay, large ground finches, cactus ground finches जो कैक्टाई पे फीड करी थी, vegetarian tree finches, insectivorous finches, warbler finches, tool using woodpecker finches. तो उनको डिफरेंट टाइप ऑफ फिंचेस दिखाई दी। एंड उनका ये कहना था कि सारे के सारे फिंचेस जो हैं they have arised from a common ancestor या कह सकते हैं सिंगल एंसेस्टर। तो एक एंसेस्ट्रल फिंच थी, उसके इंडिविजुअल डिफरेंट जगह पे गए एंड उन्होंने अपनी बीक को किस तरीके से यूटिलाइज किया या किस चीज के लिए यूटिलाइज किया, उस हिसाब से उन फिंचेस की बीक में चेंज आया। जैसे कि जिन्होंने <clears throat> प्लांट्स वगैरह के ऊपर फीड किया उनकी बीक की शेप थोड़ी अलग हो गई, जो इंसेक्ट्स के ऊपर फीड करते थे उनकी बीच की शेप, बीक की शेप अलग हो गई, टूल वाली जो थी उनकी अलग शेप हो गई, सीड्स ईटिंग फिंचेस जो थे वो अलग हो गए, कैक्टस ईटिंग जो थे वो अलग हो गए, ठीक है। एंड वाबलर वाली जो थी हमारी उनकी बीक, मतलब वो भी इंसेक्ट पे फीड करते थे बट उनकी बीक के अंदर थोड़ा सा डिफरेंस था compare to normal insectivorous finching, ठीक है। थोड़ी सी लार्ज थी हमारी, ये थोड़ी सी छोटी थी। सो, यहाँ पे क्या देखा गया कि एक सिंगल इंडिविजुअल एंसेस्टर से हम लोगों को मल्टीपल क्या देखने को मिल रही है, टाइप्स ऑफ फिंचेस देखने को मिल रही हैं। तो somehow we can say it represents a divergent evolution. क्या? Divergent evolution. And divergent evolution जो था हमारा वो कौन से एनालॉजी को कह सकते हैं, कौन से चीजों को प्रेजेंट करता था, एनालॉगस या होमोलोगस ऑर्गन्स किसको प्रेजेंट करता था? होमोलोगस ऑर्गन्स के अंदर हम लोगों ने पढ़ा था कि similar structure but different functions, ठीक है। एंड अगर होमोलोगस की और थोड़ी बात करें तो ओरिजिन सिमिलर होता था एंड फंक्शंस डिफरेंट थे, तो कहीं ना कहीं होमोलॉगी को रिप्रेजेंट करता है हमारा ये adaptive radiation. Okay, so it was the, मतलब होता है ना कि अडेप्टिव रेडिएशंस, रेडिएशंस का मतलब अलग-अलग डायरेक्शंस में जाना, ठीक है, एंड उनके हिसाब से, उनके हैबिटेट के हिसाब से खुद को अडेप्ट करना। एक और बात आपको बता दें, अडेप्टिव रेडिएशन जो होते हैं यूजुअली देखा गया है कि एक पर्टिकुलर कह सकते हैं रीजन के अंदर ही होते हैं, ठीक है, इनकी बाउंड्री थोड़ी लिमिटेड होती है, ऐसा नहीं कि मल्टीपल क्या कहते हैं जगह पे होता है। अच्छा, अब एक कॉन्सेप्ट हम और पढ़ेंगे कि अगर एक पर्टिकुलर ज्योग्राफिकल एरिया के अंदर, जैसे यहाँ पे तो चलो बर्ड्स वाला केस हो रहा था, बट अगर एक पर्टिकुलर ज्योग्राफिकल एरिया के अंदर क्या होगा, दो अडेप्टिव रेडिएशंस होते हैं, या आप कह सकते हैं कि दो साथ साथ अडेप्टिव रेडिएशंस होते हैं या दो साथ साथ डाइवर्जेंट evolution होते हैं, तो it leads to a convergent evolution. How it leads to a convergent evolution अभी आप लोगों को पता लगेगा। नाउ यहाँ पे देख लीजिए क्या लिखा हुआ है, another example is Australian marsupials. अब हम एग्जांपल जो देखेंगे वो किसका देखेंगे, ऑस्ट्रेलियन मार्सुपियल्स का देखेंगे।
A number of marsupials each different from the other evolved from an ancestral stock but all within the Australian island continent. So Australian marsupials के अंदर भी हम लोगों को क्या देखने को मिला है? Adaptive Radiation देखने को मिला है। अच्छा जी ठीक है। Now when more than one adaptive radiation appeared to have occurred in an isolated geographical area, तो ये क्या होता है? One can call this a convergent evolution. कैसे कह सकते हैं कन्वर्जेंट evolution? इसको जरा समझने की कोशिश करते हैं। उससे पहले एक लाइन पढ़ लेते हैं बस। Placental mammals in Australia also exhibit adaptive radiation in evolving into varieties of such placental mammals, each of which appears to be similar to corresponding marsupial. अब ये क्या कहने का लॉजिक है, इसको जरा समझते हैं, है ना। एक मिनट रुको, <clears throat> कलर चेंज कर लें इसका। हाँ, थोड़ा मैं तेज नहीं बोल सकता, मेरा गला वैसे ही फट रहा है, है ना, तो अभी मैं और तेज बोलूंगा तो और हालत खराब हो जाएगी। <clears throat> मान के चलिए कि यहाँ पे एक स्पीसीज है या यहाँ पे एक इंडिविजुअल है, या स्पीसीज ही कह लीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पे एक स्पीसीज है, कह लो कि ये हमारे मार्सुपियल्स हैं। अब बहुत सारे बच्चों को हो सकता है नहीं पता हो मार्सुपियल क्या है, तो उनको मैं बता दूं, मार्सुपियल्स वो एनिमल्स होते हैं जिनके पास पाउच प्रेजेंट होता है, तो पाउच्ड एनिमल्स भी आप कह सकते हैं। जैसे कैंगरू के पास पाउच होता है, पॉकेट होता है, तो अपने बेबी को उसमें रखता है, ठीक है। मैं जब पढ़ रहा था तो मेरे को पता नहीं था, मैंने बस ऐसे ही इनिशियली रट्टा मार लिया था कि अच्छा ठीक है मार्सुपियल्स मैमल्स हैं। तो मैमल्स आपको पता ही है कि जो अपने यंग वंस को फीड करते हैं, केयर करते हैं बॉडी पे, मतलब मैमल्स के जो भी फीचर्स हैं सारे इसमें प्रेजेंट होते हैं। बस मार्सुपियल मैमल्स क्या है कि इनके पास पाउच प्रेजेंट होते हैं, ठीक है। यहाँ पे हम लोग मान लेते हैं कि इस तरफ हमारे क्या है, प्लासेंटल मैमल्स हैं, प्लासेंटल मैमल्स। अच्छा जी, अब हम क्या करते हैं, इसको थोड़ा सा इधर लेके आते हैं, ठीक है। यहाँ पे मैं मान लेता हूं कि देर आर फोर डिफरेंट हैबिट्स, या हैबिट सॉरी क्या हैबिटेट। एक हैबिटेट यहाँ पे है, इस एरिया में, इस रीजन में और इस रीजन में। तो कह लो कि this is x one, this is x two, this is x three and this is x four. Different habitats किस बेसिस पे, जैसे कि मान लो कि यहाँ पे जो फॉरेस्ट वगैरह एरिया है वो वैसे थोड़ा कम हो, ग्रासलैंड टाइप का हो, यहाँ पे फॉरेस्ट ज़्यादा हो, यहाँ पे कुछ ऐसा फीचर हो कि फ्लाइंग वगैरह का क्या कहते हैं रोल ज़्यादा हो, यहाँ पे कुछ ऐसा हो कि सीड ईटिंग वगैरह कुछ भी ऐसी चीज़ें ज़्यादा हो। अब मार्सुपियल के कुछ इंडिविजुअल्स एक्स वन हैबिटेट पे गए, ठीक है, प्लासेंटल के भी कुछ इंडिविजुअल्स एक्स वन हैबिटेट पे आए।
मार्सुपियल्स के कुछ यहाँ पे गए, यहाँ पे भी आए, यहाँ पे भी आए, and same goes with the placental, यहाँ पे भी आए, यहाँ पे भी आए एंड यहाँ पे भी आए। अच्छा, अब मार्सुपियल्स की जो स्पीसीज थी, मैं कह रहा हूँ कि अगर वो एक्स वन पे आए तो वहां पे हमें एक नया evolution देखने को मिला, एक नया स्पीसीज देखने को मिला एम वन। एक्स टू पे हम लोगों को एक नया देखने को मिला that is M two, okay. X three पे एक नया देखने को मिला that is M three, X four पे एक नया देखने को मिला दैट इज एम फोर। तो ये नई नई स्पीसीज बन गई किसकी, मार्सुपियल्स की। ऐसी प्लासेंटल मैमल्स के साथ क्या हुआ, प्लासेंटल्स की भी हम लोगों को नई नई स्पीसीज देखने को मिली। एक्स वन पे पी वन देखने को मिल गई मान लेते हैं, एक्स टू पे पी टू देखने को मिल गई, एंड एक्स थ्री पे P three placental species and X four पे पी फोर प्लासेंटल स्पीसीज, ये हम लोगों को यहाँ पे देखने को मिली। अब यहाँ पे अगर देखा जाए, अगर आप इस रिस्पेक्ट से देखोगे, मार्सुपियल के रिस्पेक्ट से देखोगे, तो इसकी चार नई स्पीसीज बनी अकॉर्डिंग टू Adaptive Radiation या अकॉर्डिंग टू हैबिटेट, M one, M two, M three, M four. अब मैं अगर प्लासेंटल मैमल्स के एंगल से देखूं तो इनकी भी एक नई स्पीसीज बन गई है that is P one, P two, P three, P four according to habitat. But अगर मैं इसको एक ब्रॉड कैटेगरी में देखूं, क्योंकि अगर इस नजरिए से देख रहे हैं तो यहां पे क्या हो रहा है, डाइवर्जेंट evolution हो रहा है और we can say Adaptive Radiation हो रहा है। अगर इस नजरिए से देखेंगे यहां से भी तो किस क्या हो रहा है, डाइवर्जेंट evolution हो रहा है और we can say Adaptive Radiation हो रहा है। बट अगर मैं यहां पे इस एरिया पे फोकस करूं तो इस एरिया में हमें क्या दिख रहा है, P1 का एंसेस्टर कोई और है, कोई और है, M1 का एंसेस्टर कोई और है, बट दोनों के दोनों सेम हैबिटेट में है, तो दोनों के बेसिक फंक्शंस जो होंगे वो सेम होंगे। M2 का एंसेस्टर कोई और है, P2 का एंसेस्टर कोई और है, बट दोनों के दोनों सेम हैबिटेट में है, तो बेसिक फंक्शन सेम होंगे। Same goes with M three, M, M three P three and M four P four. इन सबके एंसेस्टर्स कोई और है, but they perform a similar function because they are present in a common habitat. तो एक ही जगह पे जब दो डाइवर्जेंट evolution होते हैं तो it leads to convergent evolution. Convergent evolution कैसे? क्योंकि हम लोगों ने पढ़ा है एनालॉगस ऑर्गन्स के अंदर कि इनका स्ट्रक्चर डिफरेंट होता है बट फंक्शन सेम होता है। एनालॉगस ऑर्गन्स कौन से होते हैं? जिनका स्ट्रक्चर डिफरेंट होता है बट फंक्शन सेम होता है, जिनका ओरिजिन डिफरेंट होता है बट फंक्शन सेम होता है। तो M1 का और P1 का ओरिजिन डिफरेंट है but they have the common function. कैसे कॉमन फंक्शन है मैं आप लोगों को उसको जरा एक बारी दिखाता हूं, ठीक है। यहां से ऊपर आते हैं। अच्छा, हमारे पास कुछ इमेजेस है, वो इमेजेस आपको दिखा देते हैं। जैसे कि यहाँ पे अगर देखोगे तो ये मार्सुपियल के रेडिएशंस है, टेस्मेनियन वुल्फ हो गई हमारा, शुगर ग्लाइडर हो गया, ओके। फिर उसके बाद marsupial mole, koala, bandicoot, wombat and kangaroo, marsupial rat, banded eater. तो यहाँ पे आप देख सकते हैं। और ये वाला इमेज देखो, इस इमेज में सॉरी हाँ, इस इमेज में प्लासेंटल मैमल्स और मार्सुपियल्स को दिखाया गया है। जैसे कि मोल हमारा प्लासेंटल मैमल है, लेकिन मार्सुपियल मोल जो है वो भी देखा गया है। ये दोनों सेम हैबिटेट में देखने को मिलते हैं, बट दोनों का अगर ओरिजिन देखा जाए तो it is different. Placental mammal जो बेबी है उसको अपनी बॉडी के अंदर ही मतलब फीड वीड करता है, एडल्ट यंग वन को बाहर निकालता है। फिर उसके बाद ऑस्ट्रेलियन मार्सुपियल की बात करें तो उसके पास पाउच प्रेजेंट होता है। एंड एंट ईटर दिख रहा है आप लोगों को और नम्बेट दिख रहा है आप लोगों को, सिमिलर ही है, ठीक है। अच्छा, इसी तरीके से आप यहाँ पे देख सकते हैं कि लेमर दिख रहा है, स्पॉटेड कैकस दिख रहा है, flying squirrel and flying phalanger दोनों सेम चीजें हैं, बट फ्लाइंग फेलेंजर जो है वो एक मार्सुपियल है एंड स्क्वेरल जो है एक प्लासेंटल मैमल है। तो यहाँ पे क्या हो रहा है, दो डाइवर्जेंट evolution हुए हैं एक स्पेसिफिक ज्योग्राफिकल एरिया पे, which ultimately leads to a convergent evolution. तो जो वहां पे बात कही गई थी तो उसको प्रूव किया गया है। Bobcat and Tasmanian tiger cat, wolf and Tasmanian wolf, ठीक है। तो ये सारी की सारी चीजें यहाँ पे बात बोली गई है। चलो जी, बढ़ते हैं आगे की तरफ। अच्छा, इसी चीज को, ये जो चीज आप लोगों को यहाँ पे दिख रही है, इन्हीं को हम क्या कहते हैं, इसी को हम अडेप्टिव कन्वर्जेंस कहते हैं। व्हेन टू अडेप्टिव रेडिएशंस या कह सकते हैं, when two divergent evolution takes place in a particular या in a common geographical area, it leads to the convergent evolution या it leads to a development of analogous organs, analogous species. इसी को हम क्या कहते हैं, adaptive convergence. ओके, नाउ अब बात करते हैं बायोलॉजिकल evolution के बारे में थोड़ा बहुत, जो हमारी एनसीईआरटी के अंदर दी गई है। Now what is biological evolution? कहीं ना कहीं जो मतलब कह सकते हैं स्पीसीज के अंदर खुद से हो, ठीक है। कैसे कहना चाह रहा हूं मैं एक बार जरा देखते हैं। Evolution by natural selection in a tree, हाँ, evolution by a natural selection in a true sense would have started when cellular forms of life with differences in metabolism capability originated on earth. ठीक है, कुछ भी नया नहीं है इसके अंदर, सिंपल सी बात बोली गई है कि <coughs> सॉरी कि evolution जो है अर्थ के ऊपर अगर ट्रू सेंस में देखा जाए तो कब स्टार्ट हुआ था, जब सेलुलर लाइफ फॉर्म्स अराइज हुई थी एंड उनके पास मेटाबॉलिज्म करने की कैपेबिलिटी थी। ठीक है, ये बात बोली गई है, जो कि ऑब्वियस बेस तभी हमारा बायोलॉजिकल evolution स्टार्ट हो सकता है। बायोलॉजिकल evolution का मतलब क्या है, जो बायोलॉजिकल लेवल की वजह से हो रहा हो, बायोलॉजिकल चेंजेस की वजह से हो रहा हो, that is biological evolution. Okay, now the essence of Darwinian theory about evolution is natural selection. Darwin का जो मेन फंडा था अबाउट द evolution वाज क्या, natural selection only. The rate of appearance of new forms is linked to the life cycle और द लाइफ स्पैन। अब यहाँ पे काफी इंटरेस्टिंग सा पॉइंट आने वाला है। मेंडल ने क्या बोला, the rate of appearance of new forms, rate of appearance of new forms forms is new forms is linked to life cycle और लाइफ स्पैन। अब कैसे लिंक्ड था, डायरेक्टली रिलेटेड, डायरेक्टली लिंक्ड था, इनडायरेक्टली लिंक्ड था या इनवर्सली लिंक्ड था, ये नहीं बताया। तो आपको बता देते हैं कि rate of appearance of new forms it is inversely, inversely, inversely linked to life span. Inversely linked क्यों बोला मैंने, या क्यों होता है इनवर्सली लिंक्ड, जरा समझने की कोशिश करना। अगर कोई ऑर्गेनिज्म है जिसका लाइफ स्पैन मान लो कि 10 साल का है, उसके अंदर evolution होने में समय लगेगा, ठीक है। या इसको ऐसे भी समझ सकते हैं कि अगर कोई ऑर्गेनिज्म जो है जिसका लाइफ स्पैन 10 साल है, तो उसके अंदर अगर evolution होगा या उसके अंदर अगर evolution होने के बाद नई लाइफ फॉर्म्स अपीयर होंगी, मान लेते हैं कि 200 साल बाद अपीयर हुई। अगर कोई ऑर्गेनिज्म ऐसा है जिसका लाइफ स्पैन 1 साल का है, तो उसके अंदर नई लाइफ फॉर्म्स हो सकता है 100 साल बाद ही अपीयर कर जाए। जितना कम लाइफ स्पैन होगा, इनवर्स मैंने बोला है कि जितना कम लाइफ, लाइफ स्पैन होगा उतना ही ज़्यादा rate of appearance of new forms बढ़ जाएगा। जितना ज़्यादा लाइफ स्पैन होगा, मान लो कि कोई किसी का लाइफ स्पैन 100 साल है, तो उसके अंदर rate of appearance of new life forms जो है वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा। अगर ज़्यादा होगा रेट ऑफ, सॉरी कम हो जाएगा। अगर ज़्यादा होगा लाइफ स्पैन तो appearance of new life forms का रेट जो है वो बहुत कम हो जाएगा। यानी कि अगर किसी का लाइफ स्पैन 100 साल है तो उसके अंदर नई फॉर्म्स आने में हो सकता है कि, अ, करोड़ों साल लग जाए, ऐसा भी हो सकता है। ओके, सो यहाँ पे क्या बोला था, the rate of appearance of new life forms is linked to the life cycle और लाइफ स्पैन। कैसे लिंक्ड है वो भी हम लोगों को यहाँ पे पता लगेगा। माइक्रोब्स जो होते हैं that divide faster, have ability to multiply and become millions of individuals within hours. ठीक है, a colony of bacteria growing on a medium has inbuilt variation in terms of ability to utilize a feed component. अब जैसे कि मान लो यहाँ पे इन्होंने एग्जांपल भी दिया है, एक कॉलोनी ऑफ बैक्टीरिया है, उस बैक्टीरिया को, उस कॉलोनी को हम लोगों ने ए बोल दिया। मान लो कि आप लोगों ने इकोलाई ग्रो करा है, ठीक है, तो जो आपने ग्रो करा तो इनिशियल वाली को हम लोगों ने क्या बोल दिया, ए बोल दिया, ठीक है, मतलब जो इनिशियल कॉलोनी थी जो सबसे पहले हम लोगों ने ग्रो करी उसको हम लोगों ने ए बोल दिया, ठीक है। अब हम लोगों ने क्या करा, हम लोगों ने उसका मीडियम चेंज कर दिया, जिस मीडियम पे हम लोग उसको ग्रो करते हैं हम लोगों ने मीडियम चेंज कर दिया। A change in medium composition would bring about the only part of the population say B that can survive under new condition.
अब हम लोगों ने मीडियम चेंज कर दिया। इकोलाई के लिए मीडियम चेंज करना इज इक्वलेंट टू उसका हैबिटेट चेंज करना, क्योंकि उसको आसपास से मतलब नहीं है। अब उस मीडियम को जब आपने चेंज करा तो हो सकता है कि जो पहले सारे के सारे बैक्टीरिया उस मीडियम पे ग्रो कर रहे थे या उस मीडियम को यूटिलाइज कर पा रहे थे, बाकी सारे उसको ना कर पाए। अब तो अब कुछ स्मॉल पार्ट ऑफ पॉपुलेशन ही उसको क्या कर पा रही है, यूज कर पा रही है, उसको हमने क्या बोल दिया, बी। या आप इसको ऐसे भी कह सकते हैं, जब हम लोगों ने ए का मीडियम चेंज करा तो कुछ स्मॉल ग्रुप ऑफ बैक्टीरिया ही उसको सर्वाइव कर पाए और वो हमारे ग्रुप ऑफ बैक्टीरिया को हमने बोला बी। कैसे सर्वाइव कर पाए? जब ए डिवाइड कर रहा था उस मीडियम पे तो धीरे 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 उसके अंदर क्या हुए, वेरिएशंस हुए। और जिनके अंदर वेरिएशंस हुए, जब मीडियम हम लोगों ने चेंज करा, उन वेरिएशंस ने उनको सर्वाइव करने में हेल्प करा। इसी को हम क्या कहते हैं, evolution कहते हैं। बैक्टीरिया का आप लोगों ने एक एग्जांपल देखा होगा, जब आप आ, कोई फार्मर वगैरह होंगे, आप उनसे पूछना, आप कहीं अगर विलेज वगैरह में कभी जाते हैं, आपके कोई आ, मतलब रिलेटिव्स रहते हैं, तो आप देखते हैं कि उसमें क्या होता है कि जब आप विलेज में जब वो फार्मिंग करते हैं, पेस्टिसाइड्स डालते हैं ना, तो जब सेम पेस्टिसाइड डालते रहते हैं, डालते रहते हैं, डालते रहते हैं, तो उस केस में क्या होता है, एक टाइम आता है कि जब वहां का जो पेस्ट होता है इट बिकम्स रेजिस्टेंट, उसको कुछ असर ही नहीं होता, तो एक नई हम लोग पेस्टिसाइड डालते हैं। सिमिलर केस अगर आप लोगों ने ट्यूबरक्लोसिस का नाम सुना होगा, तो ट्यूबरक्लोसिस का जो बैक्टीरिया है दैट इज माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरकुलोई। उस केस में हम लोग क्या करते हैं कि अगर हम लोग बैक्टीरिया को ट्रीट करते हैं पहले तो ठीक है, ट्रीट कर रहे हैं कर रहे हैं कर रहे हैं, कभी कभी क्या होता है कि बैक्टीरिया जो होता है it becomes resistant to drugs, उसको ड्रग्स का कुछ असर ही नहीं होता। फिर हम लोगों को कॉम्बिनेशन ऑफ ड्रग्स देने पड़ते हैं ताकि उसको डिस्ट्रॉय किया जा सके। तो जितना छोटा लाइफ स्पैन होता है उतना ही appearance of new forms fast हो जाता है। जैसे कि इस बैक्टीरिया के केस में जो बी पॉपुलेशन बनी थी, जो नए मीडियम पे ग्रो कर पा रही थी, वो तो बहुत जल्दी बन गई, उसने थोड़ी ना साल लिए इवॉल्व होने में। और सबसे अच्छा एग्जांपल आप लोग रिसेंटली उसका ले सकते हैं कोविड का, कि कोविड के कितने सारे वेरिएंट आए थे। क्यों? क्योंकि बहुत छोटा सा ऑर्गेनिज्म है, छोटा सा लाइफ स्पैन है और मतलब बहुत जल्दी जल्दी डिवाइड करता रहता है, और जिस तरीके से उसको मतलब ब्लड का मीडियम वगैरह जैसी सारी चीज़ें मिल रही थी उस तरीके से वो डिवाइड करा था और नए नए वेरिएंट्स उसने बनाए। लेकिन मैं आपको बता दूं कि वेरिएशंस जो होते हैं वो जब हो रहे होते हैं तो उसका मतलब ये नहीं कि वेरिएशंस हमेशा बेनिफिशियल है। बच्चों के दिमाग में ऐसा रहता है कि वेरिएशन जो है they are always beneficial. Covid के बहुत सारे वेरिएंट आए थे, लेकिन सारे के सारे वेरिएंट उतने हार्मफुल नहीं थे जितने कि कुछ कुछ थे, है ना। अगर आपको नहीं पता तो एक बार आप सर्च करना कोविड के वेरिएंट्स, अगर आप देखेंगे तो वो कम से कम मेरे ख्याल से 10 से 12 वेरिएंट्स तो 10 वेरिएंट्स तो आपको दिख ही जाएंगे, 10 के आसपास वेरिएंट्स। मेरे को लिस्ट एग्जैक्टली याद नहीं है, मतलब 10 वेरिएंट्स तो आसपास होंगे। उसमें से कुछ ही थे, एक से दो थे जो ज़्यादा हार्मफुल थे, बाकी जो वेरिएंट्स थे या बाकी जो वेरिएशंस हुए थे वो उतने बेनिफिशियल नहीं थे उस वायरस के लिए कि वो इन्फेक्ट कर पाए, ठीक है। तो वेरिएशंस भी जरूरी है कि हमेशा ही बेनिफिशियल हो, इट डिपेंड्स कि वो मीडियम को, इस सराउंडिंग को कितने अच्छे तरीके से सपोर्ट कर रहा है।
Okay, now this would happen within days. और ये कितने में, कितने टाइम हो जाएगा? Within days. For some same thing to happen in a fish और a fowl would take millions of years as spans of these animals are in years. तो अगर ये सेम चीज फिश में होनी होगी या एक फाउल में होनी होगी, यानी कि बर्ड वगैरह में होनी होगी, डोमेस्टिक फाउल जिसे हम कहते हैं, तो उसमें मिलियंस ऑफ ईयर्स लग जाएंगे क्योंकि उनका लाइफ स्पैन तो सालों का होता है। बैक्टीरिया का लाइफ स्पैन कितना है? दस से पंद्रह मिनट में, आधे घंटे में डिवाइड कर जाता है, ठीक है। कभी कभी एक एक दो दो मिनट में बैक्टीरिया डिवाइड कर जाते हैं, तो उनका लाइफ स्पैन तो बहुत छोटा सा है। तो यहाँ पे एक दिखा भी रखा है कि जैसे कि हमारे ये बैक्टीरियाज हैं, ठीक है, ये डिवाइड करते रहे करते रहे करते रहे, इनमें से कुछ हमारे बैक्टीरियाज जो थे वो कैसे हो गए, वो रेजिस्टेंट हो गए। जैसे आपने मीडियम चेंज करा है, मीडियम में कुछ नई चीज़ डाली तो येलो वाले मर गए और रेड वाले जो थे हमारे वो सर्वाइव कर गए और अल्टीमेटली मीडियम के अंदर रेड वाले बैक्टीरियाज ज़्यादा है, ठीक है। सो ये हमारा एक तरीके से एग्जाम्पल था बायोलॉजिकल evolution का। नाउ अब आगे बढ़ते हैं। Here we can say that fitness of B is better than that of A under new conditions. तो यहाँ पे हम लोग क्या कह सकते हैं, जो हमारा बी था उसका नंबर या उसका पॉपुलेशन बढ़ने का रीजन क्या था, क्योंकि बी जो था उसका फिट, आ, कह सकते हैं reproductive fitness it was more good compare to A, तभी वो उस मीडियम के अंदर ज्यादा रिप्रोड्यूस कर पाया, अपनी प्रोजेनिस को बढ़ा पाया। ओके, नेचर सेलेक्ट करता है for the fitness. One must remember that so called fitness is based on the characteristics which are inherited. देखिए तो ये फिटनेस किस पे डिपेंड होती है, उन करेक्टर्स पे जो इनहेरिट होते हैं हमें। ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है, आपने को इतना पता लग गया कि हाँ भाई क्या अपना लाइफ स्पैन कैसे रेट ऑफ लाइफ फॉर्म से, rate of appearance of new form से रिलेटेड है। Now there must be genetic base for getting selected and to evolve. Another way of saying the same thing is that some organisms are better adapted to survive in otherwise hostile environment. तो हम ये भी कह सकते हैं कि कुछ ऑर्गेनिजम्स जो होते हैं they are better adapted to survive in different conditions. Adaptive ability is inherited. ये जो एबिलिटी होती है अडेप्टिव, अडेप्टिव एबिलिटी जो होती है, जैसे कि जो बैक्टीरिया जो थे वाले हमारे वो चेंज ऑफ मीडियम के बाद सर्वाइव कर पा रहे थे, वो इनहेरिट होती रहती है, एक जनरेशन से दूसरे जनरेशन में इनहेरिट होती रहती है। It is it has a genetic base, इसका जेनेटिक बेस होता है। Fitness is the end result of ability to adapt and get selected by nature. यहाँ पे भी कुछ इंपॉर्टेंट इतना खास नहीं है, अपने को ये याद रखना है। Branching, descent and natural selection are two key concepts of Darwinian theory of evolution. So branching descent का मतलब क्या होता है? सी, मेंडल ने जो मेन चीजें करी थी नेचुरल सिलेक्शन तो अपने को पता है, तो नेचुरल सिलेक्शन तो मेंडल का की कॉन्सेप्ट था ही। दूसरा मेंडल ने जो डिस्कस किया था that was adaptive radiation. Adaptive radiation को अगर आप थोड़ा टेक्निकली पढ़ेंगे तो ब्रांचिंग डिसेंट भी पढ़ सकते हैं कि ब्रांच हो रहा है डिसेंडेंट्स, ठीक है, तो ब्रांचिंग डिसेंट्स भी हम कह सकते हैं। तो ब्रांचिंग डिसेंट्स और नेचुरल सिलेक्शंस और we can say Uh, divergent evolution और we can say natural selection was the two key concepts of Darwinian theory of evolution. But आप ब्रांचिंग डिसेंट लिखना, क्योंकि एग्जाम में और नीट में क्वेश्चन पूछा गया है कि what are the two key concepts of Darwin, Darwinian theory of evolution. तो your answer would be branching descent and natural selection. Okay, चलिए आगे बढ़ते हैं हम। ओके, सो <clears throat> यहाँ तक हमारा डिस्कशन हो चुका है। अब थोड़ी सी कुछ और डिस्कशन कर लेते हैं बायोलॉजिकल evolution के बारे में। यहाँ पे देखिए क्या बोला गया है कि even before Darwin a French naturalist that is Lamarck had said that evolution of life forms had occurred but, uh, had occurred but driven by the use and disuse of organs. So Lamarck ने एक थ्योरी दी थी that is use and disuse of organs. और मुझे लगता है कि अगर कोई बच्चा evolution पढ़ रहा है तो उसको ना ये थ्योरी हमेशा याद रहती है। क्या बोला था उन्होंने थ्योरी में कि he gave the example of giraffes who in attempt of <coughs> sorry <coughs> who in attempt to forage leaves on tall trees had to adapt by elongation of their necks. तो हुआ क्या था, इन्होंने बोला कि यार देखो जिराफ्स जो थे ना उनको मतलब जो लीव्स वगैरह खानी थी, ठीक है, तो उसके लिए उनको अपना नेक स्ट्रेच करना पड़ा है। कह सकते हैं पहले हैबिटेट के अंदर लीव्स वगैरह जो थी वो थोड़ा सरफेस पे थी या नीचे की तरफ थी, लेकिन जैसे जैसे मतलब लीव्स खत्म होती रही या ऊपर की तरफ जाते रहे, पेड़ बड़े होते रहे, तो उन्होंने अपना नेक स्ट्रेच करा लीव्स को खाने के लिए। तो इस वजह से उनका जो नेक है वो काफी इलोंगेट कर गया। ये कहना था लेमार्क का, ठीक है। As passed on this acquired character of elongated neck to succeeding generations. Giraffe slowly over the years came to acquire a long neck. Nobody believes this conjecture anymore. तो यहाँ पे अब क्या बोला गया कि इस वजह से कि मतलब वो अपने नेक को स्ट्रेच कर रहे हैं, ठीक है, ये करेक्टर जो था बेसिकली एक एक्वायर्ड करेक्टर था, क्योंकि इनिशियली उनके नेक्स ऐसे एलोंगेट नहीं थे, बट उन्होंने कोशिश करी, उन्होंने लाइफ में मतलब अपना एक तरीके से इस करेक्टर को एक्वायर करा, उन्होंने कोशिश करी ऊपर वाले लीव्स को खाने की, नेक को स्ट्रेच करने के लिए, तो धीरे धीरे करके उनका नेक स्ट्रेच हो गया। तो इस कंजक्चर को या इस कह सकते हैं थ्योरी को किसी ने अभी मतलब अब कोई बिलीव नहीं करता। इसके ऊपर अब एक मल्टीपल रीजंस हैं, बहुत सारे लोगों ने थ्योरीज दी थी कि यार ये क्यों फॉल्स है क्यों नहीं है, but let's discuss this in detail. Okay, अब देखो क्यों डिस्कस करना इसको जरूरी है। यहाँ पे एक इमेज भी लगाया गया है कि लेमार्क ने बोला था कि भाई हमारे जो जिराफ थे पहले वो शॉर्ट नेक थे, फिर वो अपने नेक को स्ट्रेच करते रहे करते रहे and they got a long neck. अब बहुत सारे साइंटिस्ट का कहना है कि यार ऐसा नहीं होता। हमारे एक साइंटिस्ट थे, उन्होंने ना, अ, लेमार्क को डिसअप्रूव करने के लिए एक एक्सपेरिमेंट करा था रैट के साथ, या माइस कह लो, कोई दिक्कत नहीं है। उन्होंने माइस की एक टेल जो थी उसको कट करा up to many generations, okay, and ये सोचा कि अगर हम माइस, माउस की टेल कट कर देंगे तो एक टाइम ऐसा आएगा कि जो माउस है वो बिना टेल के ग्रो करने लग जाएगा।
और वो ऐसा हुआ नहीं। तो उस एक्सपेरिमेंट से बोला गया कि यार जरा, ये जो मतलब लेमार्क की थ्योरी थी it does not hold true. अब मेरे को थोड़ा सा ना ये ना इलॉजिकल भी लगता है, क्योंकि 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 एक और एग्जांपल दिया था इसके लिए कि जैसे कोई बॉडी बिल्डर है, है ना, मतलब कोई मान लो कि कोई बॉडी बिल्डिंग करता है, कोई भी मतलब ऐसा आप ले सकते हैं, तो <clears throat> जैसे जॉन अब्राहम वगैरह हो गए हमारे सुपरस्टार्स जो हैं, तो अगर उनके क्या कहते हैं आने वाली जनरेशन होगी या बेबी जो होगा, तो ऐसा नहीं होगा उसके अंदर मसल्स जो है वो पहले से बिल्ड होकर के आएंगी। इनका कहना था कि एक्वायर्ड करेक्टर्स जो होते हैं they are not inherited और transmitted from one generation to next generation. अब मेरा एक सवाल है जो I don't know कि मतलब ये लॉजिकल है या नहीं है। अभी देखो हम लोगों ने डार्विन का एक कॉन्सेप्ट पढ़ा था जिन्होंने जिसमें उन्होंने बोला कि यार जो rate of appearance of new forms है वो किसके ऊपर डिपेंड करता है, वो डिपेंड करता है लाइफ स्पैन के ऊपर। अगर लाइफ स्पैन कम होगा तो appearance of new life forms frequently होगा, अगर लाइफ स्पैन लंबा होगा तो अपीयरेंस ऑफ न्यू फॉर्म्स को टाइम लगेगा। अगर वहीं पे हम जैसे माइस की बात करें, अगर उसके हम टेल काट रहे हैं तो एक माउस का लाइफ स्पैन छः से सात साल तक होता है, है ना, चलो उतना तो होता है, दो से तीन साल चार साल का तो होता है ना। तो अगर उसका सालों में लाइफ स्पैन है तो उसका तो अपीयरेंस जो है वो मिलियंस ऑफ ईयर्स में होना था। अब इतनी जनरेशन तक किसने टेल काटी भाई? अच्छा, दूसरी बात हम ये कह रहे हैं कि अगर कोई बॉडी बिल्डर है या कोई एथलीट है तो एथलीट के घर में क्या कहते हैं, एथलीट बेबीज क्या कहते हैं बॉर्न नहीं होते हैं, नॉर्मल बेबीज ही बॉर्न होते हैं। बट मतलब मेरे को मतलब ये बिल्कुल ही हो सकता है कोई दूसरा टीचर देखे, कोई मतलब कोई भी देखे तो वो कहेगा कि क्या बेवकूफ़ वाले सवाल कर रहे हैं। बट मेरे को ऐसा लगता है कि मतलब लेमार्क की जो थ्योरी थी एक्वायर्ड करेक्टर वाली, मतलब ये इसका ना कोई भी एकेडमिक से रिलेशन नहीं है, मतलब मैं अपने जो व्यूज़ दे रहा हूँ it is for general thinking कि हाँ भाई क्या आप लोगों को लगता है कि ऐसा पॉसिबल हो सकता है नहीं हो सकता। जैसे कि अगर हम कह रहे हैं कि एथलीट जो है उसका स्टेमिना ज़्यादा है, that doesn't mean उसके बेबी का स्टेमिना भी ज़्यादा होगा। मैं कह रहा हूँ कि चलो ठीक है नहीं होगा सेकेंड जनरेशन में, लेकिन अगर ये वो 500 सालों तक करते रहे करते रहे करते रहे करते रहे तो क्या पॉसिबिलिटी नहीं बनती कि मतलब हो सकता है आने वाली जनरेशन में जो प्रोजेनीज हो उनका stamina compare to other children ज़्यादा हो। मतलब just saying there are chances, क्योंकि लेमार्क का जो थ्योरी था ऑफ एक्वायर्ड करेक्टर्स तो मेरे को इतना मतलब बुलशिट नहीं लगा जितने बेकार तरीके से उसको डिसअप्रूव कर दिया गया था कि नहीं ये तो फालतू है, है ना। हालांकि कुछ लोग थे जो लेमार्क के साथ एग्री भी किए, बट मेरे को इतना मतलब वो नहीं लगा। हालांकि इनकी थ्योरीज को हम इतना डिटेल में पढ़ते नहीं है क्योंकि एक्सेप्ट नहीं हुई थी, डिसअप्रूव कर दी गई थी। बट अगर इसके बारे में हम सोचें कि जो जो हम लोगों को एग्जाम्पल दिए गए थे कि नहीं इस वजह से ये ट्रू नहीं है, इस वजह से ये नहीं है, वो नहीं है, एंड हम लोग पढ़ते भी हैं कि एक्वायर्ड करेक्टर जो है ना इनहेरिट नहीं हो सकता। मेरे को लगता है कि जब आप अगर evolution को बोल रहे हैं कि evolution को होने में समय लगता है, तो अल्टीमेटली क्या कहते हैं <clears throat> एक्वायर्ड करेक्टर्स को भी अब थोड़ा टाइम दीजिए। अल्टीमेटली देखो, जैसे हम एक एग्जांपल देखते हैं कि यार एक जैसे फिंचेस वाला एग्जांपल था कि एक फिंच थी, पहले वो नॉर्मल फिंच थी, फिर डिफरेंट हैबिटेट्स पे गई तो वहाँ पे जाके इवॉल्व हो गई, उसका उसके बीक में कोई चेंज आया तो उस तरीके की हो गई, फिर आने वाली जनरेशन में भी वही बीक्स देखने को मिल गई। तो ऐसा तो है नहीं कि एक की बीक में चेंज आया रैंडमली आ गया होगा, कुछ तो ऐसा होगा पहले तो उसने अपनी बीक, बीक को कुछ नॉर्मल एक्वायर ही करा होगा ना, धीरे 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 करके वो एक्वायर करेक्टर कह सकते हैं कि उसके बॉडी के अंदर कुछ चेंजेस लेकर के आया होगा, प्रोटीन चेंजेस या कुछ भी चेंजेस लेकर के आया होगा। तो मेरे को ऐसा लगता है कि acquired character can become inherited अगर उनको शायद टाइम मिले तो। मतलब मैं इसके ऊपर ज़रूर डिस्कशन करना चाहूँगा कभी, क्या कहते हैं, अगर हमारे पास समय हुआ था, बट I feel like ऐसा भी हम लोगों ने पढ़ा नहीं है, ऐसा सिंपली बोला जाता है कि एक्वायर्ड करेक्टर्स जो होते हैं दे आर नॉट इनहेरिटेड। तो मैं भी इसके बारे में अभी यही बोलूँगा कि acquired characters are not inherited, वो हम लोगों ने एक्वायर करे होते हैं एंड वो नेक्स्ट जनरेशन में नहीं जाते हैं। बट I feel like कि अगर लंबे टाइम तक किसी करेक्टर को परफॉर्म करते जाए, यानी कि अगर मान लो एक एथलीट की लंबी जनरेशन देखी जाए, आप 100-200 जनरेशन, अ, मैं कह रहा हूँ कि 50-60 जनरेशन तक एथलीट्स वाला साइकिल ही करवाते जाए, हालाँकि उसको एक्सपेरिमेंट को ऑब्जर्व करने के लिए कोई हो नहीं होगा नहीं, क्योंकि पूरा हम लोगों को 50-60 जनरेशन जीने में पता नहीं कितना टाइम लग जाएगा। ऑन एन एवरेज अगर 50 जनरेशन के 50 साल भी मानोगे तो 250 साल, तो जो साइंटिस्ट उस एक्सपेरिमेंट को ऑब्जर्व कर रहे हैं उनको भी चेंज होना पड़ेगा, है ना, वो भी बेचारे बूढ़े होकर के मरते रहेंगे, तो उनको ऑब्जर्व करना वो थोड़ा सा मुश्किल है इन चीज़ों को, क्योंकि इट टेक टाइम, तो हम लोग अपने उसमें नहीं ले सकते, बट कर सकते हैं बैक्टीरियाज वगैरह के साथ। बैक्टीरिया में अगर कुछ ऐसा एक्वायर्ड होता है, वैसे उसमें होने का चांसेस मुश्किल है, बट कुछ छोटी स्पीसीज के जिनका लाइफ स्पैन छोटा है उनके साथ ट्राई किया जा सकता है। चलो, इन, uh, इज evolution अ प्रोसेस और रिजल्ट ऑफ प्रोसेसेस। अब ये भी एक इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है कि evolution एक प्रोसेस है या एक प्रोसेस का रिजल्ट है। The word we see is in, uh, inanimate and animate, uh, is only the success stories of evolution. Now, when we describe the story of this world, we describe evolution as a process. जब हम इसका पूरा वर्ल्ड का स्टोरी बताते हैं कि पहले ये था, फिर ये हुआ, फिर ये हुआ, तो वहाँ पे हम evolution को एज अ प्रोसेस डिस्क्राइब कर रहे हैं। On the other hand, when we describe the story of life on earth, ठीक है, we treat evolution as a consequence of process या नेचुरल सिलेक्शन। जैसे कि हम बोल रहे हैं कि भाई पहले अर्थ पे ऐसा हुआ था, फिर ऐसा हुआ, फिर ऐसा हुआ, तो वहाँ पे evolution एक प्रोसेस की तरह हम डिस्कस कर रहे हैं। लेकिन जब हम लाइफ ऑन अर्थ के ऊपर डिस्कशन करते हैं कि हाँ भाई ठीक है, ऐसी लाइफ थी, फिर ऐसी लाइफ हुई, फिर वो हुआ, तो वहाँ पे हम लोग बात करते हैं कि evolution जो है वो प्रोसेस की वजह से हुआ है, कि पहले ऐसे ऑर्गेनिजम्स थे, फिर ऐसे हुआ, फिर ऐसे ऑर्गेनिजम्स आए। सो वहाँ पे एज अ evolution जो है वो प्रोसेस की तरह ट्रीट किया जा रहा है।
We are still not whether, uh, we are still not clear whether to regard evolution and natural selection as process और द एंड रिजल्ट ऑफ अननोन प्रोसेस। तो ये मतलब इतना इंपॉर्टेंट था नहीं, इफ इन केस एग्जाम में मतलब आए, मतलब आना चांसेस रेयर है, बट अगर आए तो मतलब इसमें हम बता सकते हैं, वैसे भी स्टेटमेंट फॉर्म में आएगा। ओके, और ऐसे ना ऐसे क्वेश्चंस मोस्टली ना उसमें आते हैं, कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में आते हैं कि असर्शन रीजन में या स्टेटमेंट, अ, वन और स्टेटमेंट टू के फॉर्म में दे देते हैं, कौन सी करेक्ट है, क्या दोनों करेक्ट है, इनकरेक्ट है, उस टाइप में दे देते हैं। ठीक है। Now it is possible that work of Thomas Malthus on population influenced Darwin. अब किसने सोचा होगा कि नीट में एक इस सिंपल सी लाइन से भी क्वेश्चन आया हुआ है। एक क्वेश्चन नीट में मैंने देखा था कि किसके वर्क ने, अ, डार्विन को इन्फ्लुएंस करा था, या किसके वर्क ने जिन्होंने पॉपुलेशन के ऊपर काम करा था वो उसको डार्विन ने इन्फ्लुएंस करा था। तो आंसर इज थॉमस माल्थस। तो जब भी हम कहते हैं कि अगर आप नीट की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो एनसीईआरटी आपको लाइन बाय लाइन आनी चाहिए, उसका रीजन यही है। ठीक है। So natural selection is based on certain observations which are factual. Okay, for example, natural resources are limited, populations are stable in size except for seasonal fluctuations, members of population vary करते हैं in characteristics, even though they look superficially similar, most of variations are inherited. ठीक है। The fact that theoretically population size will grow exponentially if everybody reproduce maximally, okay, and the fact that population size in reality are limited means that there had been competition for resources. अब यहाँ पे देखो डार्विन कैसे इन्फ्लुएंस हुए थॉमस माल्थस के, आ, काम से। ये जो वर्ड आप लोगों को कंपटीशन दिख रहा है ना, इसका बहुत इंपॉर्टेंट रोल है। माल्थस ने क्या बोला कि नेचुरल रिसोर्सेज लिमिटेड है, ठीक है, समझना इस बात को। पॉपुलेशन जो है स्टेबल है इन साइज में एक्सेप्ट फॉर सीजनल फ्लक्चुएशन, किसी सीजन वगैरह की वजह से चेंजेस आ गए तो ठीक है, बट अभी के लिए हम मानते हैं कि पॉपुलेशन जो है they are stable in size, even though they are superficially similar. अगर आप और मैं सुपरफिशियली सिमिलर लग रहे हैं देखने में कि आपके हाथ दो हैं, मेरे भी दो हाथ हैं, दो आंखें हैं, लेकिन हमारे अंदर कुछ ऐसे वेरिएशन है जो इनहेरिट हुए हैं। Okay, the fact that theoretically population size will grow exponentially, population का साइज जो है वो ग्रो करेगा एक्सपोनेंशियली अगर सारे के सारे रिप्रोड्यूस करते हैं मैक्सिमली, ठीक है। And the fact that population size in reality are limited, population का साइज जो होता है रियलिटी में वो लिमिटेड होता है बिकॉज, uh, या means that there had been competition for resources.
अब यहाँ पे इसको जरा समझा, ध्यान से समझिए। माल्थस ने सिंपल सी बात बोली कि यार देखो नेचर में रिसोर्सेज लिमिटेड है, पॉपुलेशन का साइज स्टेबल है। क्यों स्टेबल है? क्योंकि इन रियलिटी अगर देखा जाए तो there has been competition for resources. तो यहीं से यहाँ पे देखो, एंड ओनली सम, यहाँ पे only some survived and grew at the cost of others that could not flourish. ठीक है, अच्छा अब इन्होंने क्या बोला माल्थस ने कि सिर्फ कुछ सर्वाइव कर पाए एंड ग्रो कर पाए उनकी कॉस्ट पे जो ग्रो नहीं कर पाए थे या जो फ्लरिश नहीं कर पाए। The novelty and brilliant insight of Darwin was this: he asserted that variations which are inheritable and which make resources utilization better for few will enable only those to reproduce and leave more progeny. बस इतनी कहानी थी। माल्थस ने क्या बोला कि जो पॉपुलेशन है वो स्टेबल इन साइज है एंड रिसोर्सेज जो है वो लिमिटेड है, पॉपुलेशन के अंदर वेरिएशंस जो होते हैं वो इनहेरिट होते हैं, ठीक है, एंड वो कॉम्पिटिट करते हैं फॉर सेम रिसोर्सेज के लिए, इसलिए नॉर्मल साइज रियलिटी में साइज देखा जाए तो पॉपुलेशन का लिमिटेड होता है। एंड लास्ट में इन्होंने क्या बोला माल्थस ने कि ओनली वो सर्वाइव करते हैं जो वहां पे बेसिकली अडेप्ट कर पाते हैं या कह सकते हैं वो ग्रो कर पाते हैं at the cost of others. तो सिर्फ वही सर्वाइव कर पाते हैं जो रिसोर्सेज को यूटिलाइज कर पाते हैं बड़े तरीके से और फ्लरिश कर लेते हैं दूसरों के ऊपर या दूसरे को डोमिनेट कर देते हैं। तो डार्विन ने इसका बस ये सीक्वेंस निकाला, ये कॉन्सिक्वेंस निकाला कि जो वेरिएशंस की बात हो रही है जो कि हेरिटेबल है, तो वो वेरिएशंस ऐसे हैं जो मान लो कि अगर ए और बी पॉपुलेशन है, बी जो है वो सर्वाइव कर रही है और ग्रो कर रही है at the cost of others, ठीक है, यानी कि ए की कॉस्ट पे या ए के ए के ऊपर बी डोमिनेंट है। तो मेंडल ने सिर्फ इतनी सी बात बोली, यार देखो बी के अंदर जो वेरिएशंस हुए हैं विच आर हेरिटेबल, वो ऐसे वेरिएशंस हैं जो बी को उस हैबिटेट के अंदर नेचुरल रिसोर्सेज को अच्छे तरीके से यूज करने में हेल्प कर रहे हैं कंपेयर टू ए। ए के पास जो वेरिएशंस हैं वो उनके आसपास के रिसोर्सेज को उतने अच्छे तरीके से यूज करने में हेल्प नहीं कर पा रहे हैं जितने बी के कर रहे हैं, एंड दिस वजह से जो बी है वो ज्यादा प्रोजेनी लेफ्ट कर रहा है। He asserted that variations which are heritable which make resources utilization better for few, better for few कौन से वाले, बी वाले के लिए, will enable only those to reproduce and leave more progeny. And sorry, hence for a period of time over many generation survivor will leave more progeny and there would be change in population characteristic and hence new form will appear in the मतलब appear or rise. So basically मान लो कि अगर किसी पॉपुलेशन के अंदर मतलब यह है कि दो मतलब या इंडिविजुअल्स हैं, ठीक है, कुछ के अंदर वेरिएशंस आए, तो अगर वेरिएशंस, जैसे कुछ के अंदर अगर वेरिएशंस आए और वो वेरिएशंस उनको उस रिसोर्सेज को अच्छे तरीके से यूटिलाइज करने में हेल्प कर रहे हैं, ठीक है, तो वो उसको यूज़ करेंगे, रिप्रोड्यूस करेंगे and they will leave more progeny, और अल्टीमेटली जो दूसरे वाले थे जिनके वेरिएशंस ठीक नहीं थे वो धीरे धीरे करके कम हो जाएंगे और एक नई पॉपुलेशन जो है उसका डेवलपमेंट होगा। सो थॉमस मैल्थस का जो स्टेटमेंट था उसकी वजह से भी डार्विन को काफ़ी ज़्यादा कह सकते हैं चीज़ें सीखने को मिली थी। ओके, एंड उन्हीं के बेसिस पे उन्होंने अपना वो दिया था। नाउ अब बात करते हैं ह्यूगो डी वेरिस के म्यूटेशन थ्योरी के बारे में। ह्यूगो डी वेरिस एक डच बॉटनिस्ट थे। सबसे बड़ी बात क्या थी कि होता है ना कि एक स्टैंड लेना, कि कभी-कभी क्या होता है कि जैसे हमने डार्विन के बारे में स्टार्टिंग में भी बोला था कि यार ओपेरिन और हेल्डन का भी बोला था कि ठीक है, लोगों ने बोला था अभी तक कि यार भगवान ने दुनिया बनाई है, भगवान ने दुनिया बनाई है, फिर बाद में अचानक से ऐसा हुआ कि नहीं भाई ऐसा दुनिया नहीं बनी है और ये केमिकल evolution हुआ था। तो एक होता है ना कि रिलीजियस क्या कहते हैं तरफ से भी थोड़ा सा आपको बैकलैश मिलता है और थोड़े आप लोगों के मिथ्स भी बर्स्ट करते हैं, वहाँ से भी बैकलैश मिलता है, तो बहुत सारी चीज़ें होती हैं। उसी तरीके से ह्यूगो डी वेरिस जब आए थे इस टाइम तक डार्विन ने अपनी बहुत सारी चीज़ें जो है, जो उनका सी वॉइस था, ठीक है, Adaptive Radiation, नेचुरल सिलेक्शन, बहुत सारी चीज़ों के बारे में डिस्कशन कर लिया था एंड डार्विन काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर थे। आपको मैं बता दूं कि डार्विन और मेंडल जो है एंड ह्यूगो डी वेरिस वगैरह जो है ये ऑलमोस्ट सिमिलर टाइम के ही है। मैंने मेंडल का नाम यहाँ पे क्यों लिया? मेंडल जो थे इस टाइम पे इनहेरिटेंस ऑफ कैरेक्टर के ऊपर काम कर रहे थे and he was doing very good. Mendel ने वो चीज़ पता लगा ली थी कि कैरेक्टर्स एक जनरेशन से दूसरे जनरेशन में कैसे जाते हैं, और डार्विन इस बारे में डिस्कशन कर रहे थे कि भाई evolution किस तरीके से हो रहा है। शायद मेंडल और डार्विन साथ में काम करते तो हम लोगों को और भी नई चीज़ें सीखने को मिलती, बट उस टाइम पे डार्विन का ज़्यादा क्रेज था, मेंडल के वर्क को उतना रिकग्निशन नहीं मिला। मेंडल की जब डेथ हो गई थी तो उसके अप्रॉक्सीमेटली सिक्सटीन ईयर्स या फोर्टीन ईयर्स बाद हमारे साइंटिस्ट जो थे तीन, कार्ल्स कॉरेंस, टेसमार्क एंड एक और है हमारे कॉरेंस, टेसमार्क, एक का नाम याद, मैं हमेशा ना एक का नाम भूल जाता हूँ, ठीक है, याद आएगा तो बता दूंगा मैं। तो उन्होंने रीडिस्कवर किया था मेंडल के वर्क को। बट यहाँ पे अब हुआ क्या, ह्यूगो डी वेरिस जो थे, मैं इनका नाम क्यों थोड़ा सा वैसे कर रहा हूँ, इन्होंने क्या बोला कि यार देखो नेचुरल सिलेक्शन नाम के ना कोई चीज़ नहीं होती। मेंडल ने बोला था evolution एक ग्रेजुअल प्रोसेस है, धीरे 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 वेरिएशंस आते रहते हैं, नई लाइफ फॉर्म्स अपीयर होती रहती हैं। इन्होंने बोला नहीं, फालतू की बकवास है, ऐसा कुछ है ही नहीं। New species are not formed by continuous variation but sudden appearance of variation. का मतलब डार्विन का उस टाइम तक बहुत नाम हो गया था एंड उनकी बातें कहीं ना कहीं लोगों को काफ़ी रिलेटेबल लग रही थी, उनके जो भी पॉइंट्स आते थे लोग उसको अप्रिशिएट करते थे एंड उनको मतलब काफ़ी ज़्यादा माना चाह रहा था उस फील्ड में। लेकिन अचानक से ह्यूगो डी वेरिस आए और उन्होंने बोल दिया कि यार ये नहीं, ऐसा तो है ही नहीं।
जो evolution है वो एक रैंडम प्रोसेस है, मतलब ये तो तुम छोड़ दो, ठीक है। तो उन्होंने क्या क्या बातें कही जरा समझते हैं कि अच्छा, इन्होंने बोला पहली बात तो कि कॉन्टिन्यूस वेरिएशंस नहीं होते, वेरिएशंस कैसे होते हैं, सडन होते हैं। ऐसा नहीं कि इन्होंने सिर्फ बोला, प्रैक्टिकली दिखाया भी था, तो उसके बारे में भी डिस्कशन करते हैं। म्यूटेशन कैसी होती है, हेरिटेबल होती है, यानी कि अब म्यूटेशन क्या है, सडन चेंज। तो जो ये सडन चेंज आते हैं these are heritable और ये ऑर्गेनिज्म के अंदर परसिस्ट करते हैं और आपको सक्सेसिव जनरेशंस में देखने को मिलेगा। ऐसा नहीं कि अगर हो गया है एक बारी तो फिर नेक्स्ट जनरेशन में नहीं होगा, अगर इस जनरेशन में म्यूटेशन हो गया तो आने वाली आगे जनरेशन में सेम म्यूटेशन हम लोगों को देखने को मिलता रहेगा, ठीक है। अब इन्होंने एक एक्सपेरिमेंट करा था इवनिंग प्रिमरोज के साथ, या प्राइमरोज कह सकते हैं, या एनोथेरा लेमार्कियाना कह सकते हैं। इन्होंने क्या एक्सपेरिमेंट करा, यहाँ पे देखिए, सॉरी, तो नॉर्मल प्लांट्स, इसको थोड़ा सा ऊपर कर सकते हैं क्या, हम्म ठीक है, <coughs> हाँ जी। So normal plants evening primrose, इसके कितने स्पेसिमेन लिए, पचास हजार स्पेसिमेन लिए। पचास हजार स्पेसिमेन्स को क्या करा, सेल्फ पॉलिनेशन करा, ठीक है, और उनकी सीड्स को ग्रो कर दिया। सीड्स को ग्रो करा तो उनको क्या दिखा, majority of plants were normal and कितने अप्रोक्सीमेटली आठ सौ प्लांट्स जो थे उसके अंदर कुछ म्यूटेशंस दिखाई दी, ठीक है। अब इन आठ सौ प्लांट्स को फिर से क्या करा उन्होंने, सेल्फ पॉलिनेट करा। जब सेल्फ पॉलिनेट करा था, इनके कुछ प्लांट्स जो थे, ठीक है, डिफरेंट प्लांट यहाँ पे आए मेजोरिटी, एंड यहाँ पे क्या दे रखा है, more different plants with fewer mutants या फ्यूअर म्यूटेशंस। सो अगर आप इसको मेन जो थे हमारे यहाँ बेस पहला वाला जो प्लांट था और उसको इससे कंपेयर करोगे तो काफी ज्यादा डिफरेंसेस देखने को मिल रहे थे। पचास हजार में से अगर आठ सौ के बीच में या आठ सौ के अंदर म्यूटेशंस आ रही है तो ये छोटा नंबर नहीं है, it is a huge number, ठीक है। पचास हजार को अगर आप सेल्फ पॉलिनेट कर रहे हैं, मैं कह रहा हूँ कि चलो ठीक है एक लाख सीड्स आ गई तो, बट अगर आप म्यूटेशन कर, अ, म्यूटेशन आ रही है आठ सौ के अंदर भी तो भी वो बहुत बड़ा नंबर है। एंड जब इसको वापस से सेल्फ पॉलिनेट करा तो उसके अंदर इसके कुछ सिमिलर मिले, यहाँ पे मेजोरिटी, अ, डिफरेंट प्लांट लिखा है, मेजोरिटी क्यों, इसके बेसिस पे। बट यहाँ पे अगर इसके कंपैरिजन में देखा जाए तो जैसे यहाँ पे लिखा है ना नॉर्मल प्लांट्स मेजोरिटी, तो यहाँ पे भी इसके कंपैरिजन में नॉर्मल प्लांट्स थे, बट इसके कंपैरिजन में डिफरेंट प्लांट्स थे। और यहाँ पे और म्यूटेशंस देखने को मिली, और इसको अगर आप इसको कंपेयर करोगे इससे तो बहुत ही डिफरेंट प्लांट्स हम लोगों को देखने को मिल रहे थे, जब कुछ भी कैरेक्टर्स हो सकते हैं। तो ये हमारा मतलब बेसिकली कहना था ह्यूगो डी वेरिस का कि यार देखो ऐसा नहीं है, ठीक है, म्यूटेशंस जो होती हैं सडन चेंजेस होते हैं और उसी की वजह से evolution होता है। New types of new types of inherited characteristics may appear sudden without any previous indication और their presence in a race. So जो न्यू कैरेक्टर्स होते हैं हमारे, ये ऑल ऑफ अ सडन आ सकते हैं, जरूरी नहीं है कि इसका कोई प्रीवियस इंडिकेशन होगा या ये पता लगेगा कि भाई ये पहले प्रेजेंट थे या नहीं प्रेजेंट थे। ओके, अच्छा, अब नेक्स्ट यहाँ पे हमारा हार्डी विनबर्ग इक्विलिब्रियम है। हार्डी विनबर्ग इक्विलिब्रियम जो है, और इसके अलावा मैं बता दूं आप लोगों को ज्यादा कुछ नहीं बचा है, हार्डी विनबर्ग इक्विलिब्रियम एंड उसके बाद हमारा ये क्या कहते हैं नेचुरल सिलेक्शन, ठीक है, एंड जियोलॉजिकल स्केल। इसके अंदर मतलब जियोलॉजिकल स्केल में ज़्यादा कुछ नहीं है, और ह्यूमन evolution. सो तीन टॉपिक्स हैं हमारे, हार्डी वाइनबर्ग इक्विलिब्रियम, और उसके बाद क्या कहते हैं Adaptive Radiations, और क्या कहते हैं ये, ये आप लोगों को मैं करवा दूंगा। और इसके अंदर ना एक और एविडेंसेस ऑफ evolution के अंदर मेरे को एक और टॉपिक करवाना था, दैट इज इंडस्ट्रियल मैनुअलिज्म। वो गलती से मिस हो गया है, बट मैं आप लोगों को थोड़ा सा उसका आइडिया दे देता हूँ। असल में हमारे यहाँ पे कलर डिस्कस, हाँ, दो तरीके के मॉथ्स होते हैं, मतलब उसकी इमेज लगानी पड़ेगी मेरे को, तो मैं उसको चलो नेक्स्ट क्लास में डिस्कस करवा दूंगा। इस One Shot का भी हम लोग एक और पार्ट करेंगे। आप लोगों को मैं हार्डी वाइनबर्ग इक्विलिब्रियम का थोड़ा सा ब्रीफ बता देता हूँ कि क्या बोला था क्या नहीं बोला था, थोड़ा सा आइडिया लग जाएगा। नेक्स्ट One Shot जब होगा पार्ट थर्ड, तो उसमें इसको हम पूरा का पूरा फिनिश कर देंगे, ठीक है। सो हार्डी वाइनबर्ग इक्विलिब्रियम में क्या बोला गया कि allele frequency and genotype frequency जो होती है पॉपुलेशन के अंदर, it will remain constant from generation to generation in absence of other evolutionary influences. Allele frequency और genotype frequency. Now what is this allele frequency और जीनोटाइप फ्रीक्वेंसी? चलो इसको जरा समझने की कोशिश करते हैं। यहाँ पे आप लोगों को क्या दिख रहा है, अलील फ्रीक्वेंसी और, अ, जीनोटाइप था ना, जीनोटाइप फ्रीक्वेंसी, ठीक है। जीनोटाइप क्या होता है हमारा, ये, ये एक जीनोटाइप है, ये एक जीनोटाइप है, ये जीनोटाइप है। अलील फ्रीक्वेंसी क्या है कि जीनो, जैसे ये मान लो ये जीन है ना, इसके सिंगुलर पोर्शन जो हो जाएगा, एक फैक्टर जो हो जाएगा, that will be the allele. तो अगर यहाँ पे आप जीनोटाइप देखोगे तो क्या क्या है, अ, जैसे कि अगर इसका निकालते हो, कैपिटल डब्ल्यूज, कैपिटल डब्ल्यूज कितने हैं, काउंट कर ले, एक दो तीन चार पाँच छः, छः कैपिटल डब्ल्यूज हैं। कैपिटल डब्ल्यू स्मॉल डब्ल्यू कितने हैं, एक ही I guess. Small W small W कितने हैं, दो हैं, ठीक है। तो यहाँ पे टोटल कितना हो गया, नाइन हो गया। अगर अलील फ्रीक्वेंसी हम लोगों को कैपिटल डब्ल्यू की निकालनी होगी तो कैसे निकाल देंगे, six upon nine. Small W की निकालनी होगी तो टू अपॉन नाइन, कैपिटल और स्मॉल की निकालनी होगी तो one upon nine. That will be the genotype frequency. Allele frequency क्या है, अगर आप अलील को काउंट करते हैं यहाँ पे तो जैसे ये छः है, इंटू सीधा मैं टू कर देता हूँ, बारह तो यहाँ पे कैपिटल डब्ल्यूज हो गए। आसान तरीका ये, एक ये हो गए तेरह, तेरह हमारे कैपिटल डब्ल्यू डब्ल्यूज हो गए। और <coughs> सॉरी <coughs> मेरा गला बहुत खराब है यार। और यहाँ पे स्मॉल डब्ल्यूज कितने हो गए, दो थे ना ये, चार और एक पांच स्मॉल डब्ल्यूज हो गए। तो तेरह और पांच का अलील्स का रेशियो है। तो यहाँ पे बोला गया है कि जो अलील का फ्रीक्वेंसी है और जीनोटाइप का फ्रीक्वेंसी जो होता है किसी भी पॉपुलेशन के अंदर, इट ऑलवेज रिमेन कांस्टेंट।
अगर कोई भी एवोल्यूशनरी इन्फ्लुएंस या एवोल्यूशनरी प्रोसेस नहीं हो रही है, यानी कि आ, कोई mutation, natural selection, genetic drift वगैरह, ये क्या होता है जेनेटिक ड्रिफ्ट वगैरह, इसके बारे में डिस्कशन करेंगे। कोई भी evolution वाला प्रोसेस नहीं हो रहा है तो हमारा अलील फ्रीक्वेंसी और genotype frequency it will remain constant. Okay, इन्होंने हमें दी थी कुछ इक्वेशंस, कौन कौन सी, that is P plus Q is equal to one and P square plus two P Q plus Q square is equal to one. ये इक्वेशन रिप्रेजेंट करती है क्या, allele frequency, allele frequency and नीचे वाली रिप्रेजेंट करती है क्या, जीनोटाइप फ्रीक्वेंसी, जीनोटाइप फ्रीक्वेंसी। अच्छा जी, अब जरा इसमें हम लोग देख लेते हैं कि ये P और Q क्या रिप्रेजेंट करते हैं या P स्क्वायर और Q स्क्वायर क्या रिप्रेजेंट करते हैं। देखो हमारे दो तरीके के अलील होते हैं, एक होता है डोमिनेंट, एक होता है रिसेसिव। तो मान लो कि यहाँ पे हमारा ये डोमिनेंट वाला हो गया, ठीक है, ये हमारा रिसेसिव वाला अलील हो गया। आपको कहीं पे कोई भी लिखना है लिख दीजिए, इससे फर्क नहीं पड़ेगा। ये पी स्क्वायर जो होता है ये रिप्रेजेंट करता है क्या, homozygous, homozygous dominant, homozygous dominant genotype. Q square represent करता है homozygous recessive genotype and two P Q represent करता है क्या, हेटेरोजाइगस जीनोटाइप, क्योंकि जीनोटाइप में तो एक और कंडीशन हो सकती है ना, हेटेरोजाइगस भी हो सकता है। यानी कि अगर एग्जाम्पल के बेसिस पे देखा जाए तो कैपिटल डब्ल्यू कैपिटल डब्ल्यू भी हो सकता है, स्मॉल डब्ल्यू स्मॉल डब्ल्यू भी हो सकता है, और कैपिटल डब्ल्यू और स्मॉल डब्ल्यू भी हो सकता है। लेकिन यहाँ पे तो क्या होगा, डब्ल्यू और स्मॉल डब्ल्यू। तो उस बेसिस पे यहाँ पे ये दो इक्वेशंस दी गई थी। क्या इक्वेशंस का ये वहाँ पे मोटिव है, इसको एक्सपेरिमेंटली देखेंगे, इसका क्या कहते हैं क्वेश्चन वगैरह एग्जाम में आता है तो एक एग्जाम्पल देख लेंगे कि किस तरीके से एग्जाम में क्वेश्चन आते हैं, हर एक चीज़ को बड़े तरीके से डिस्कस करेंगे।
अब हम डिस्कशन करते हैं about the Hardy Weinberg principle. इसमें क्या बोला गया है वो देख लेते हैं कि allele frequency and genotype frequency जो है in a population it will remain constant from generation to generation. And ये हार्डी वाइनबर्ग प्रिंसिपल के बारे में मैंने आप लोगों को थोड़ा लास्ट लेक्चर में भी हिंट दिया था। Allele frequency and genotype frequency will remain constant for from कह सकते हैं in a population from generation to generation in absence of any other evolutionary influences. Now what is this any other evolutionary influences? क्या होते हैं? कोई भी एक ऐसी प्रोसेस जिसकी वजह से इन्फ्लुएंस evolution हो, जैसे कि नेचुरल सिलेक्शन के वजह से evolution होता है, म्यूटेशन की वजह से evolution होता है। तो ये सारी चीज़ें अगर नहीं होंगी
और <clears throat> एक पॉपुलेशन के अंदर, तो उसके अंदर अलील फ्रीक्वेंसी और जीनोटाइप फ्रीक्वेंसी कांस्टेंट रहेगा। तो सवाल यह है कि अलील फ्रीक्वेंसी और जीनोटाइप फ्रीक्वेंसी होता क्या है, इसके बारे में बात करेंगे, ठीक है। एंड और कौन-कौन सी ऐसी प्रोसेसेस हैं जो evolution करवा सकती हैं एक पॉपुलेशन के अंदर, तो उसके बारे में भी डिस्कशन करेंगे। हमारे कह सकते हैं दो साइंटिस्ट थे, हार्डी एंड विनबर्ग, उन दोनों ने मिलकर के ये लॉ दिया था। एंड ये आप लोगों को इस लॉ के हेल्प से भी पता लगेगा। अभी आप देखेंगे क्या कहते हैं कि इस लॉ के अंदर काफ़ी ज़्यादा मतलब मैथ्स वगैरह का यूज़ होगा, बट इंटरेस्टिंग है, एग्जाम में क्वेश्चन यहाँ से पूछे जाते हैं तो आपको पता होना चाहिए, ठीक है। सो वही सारी कहानी यहाँ पे लिखी हुई है कि both gene frequency and genotype frequency will remain constant from generation to generation in an infinitely large population and in which mating is at random and no selection migration takes place. अब नीट के अंदर यहाँ से इस स्लाइड से दो डायरेक्ट सवाल आए थे, क्या कि हार्डी विनबर्ग प्रिंसिपल जो है वो कौन सी पॉपुलेशन के लिए है, लार्ज पॉपुलेशन के लिए या स्मॉल पॉपुलेशन के लिए है, तो इनफाइनाइटली लार्ज इंटरब्रीडिंग पॉपुलेशन के लिए है। दूसरा सवाल पूछा गया था कि हार्डी विनबर्ग इक्विलिब्रियम के अंदर मेटिंग को कैसे लिया गया है, यानी कि जो लोग, जो स्पीसीज जो है आपस में ब्रीड कर रही हैं वो कैसे कर रही हैं, तो दे ब्रीड रैंडमली। ऐसा नहीं है कि हम उसको ह्यूमन कह सकते हैं इंटरवेंशन की हेल्प से या आर्टिफिशियल क्या कहते हैं आर्टिफिशियली कुछ इस तरीके से करवा रहे हैं कि कुछ स्पेसिफिक पोजीशन में मेटिंग हो रही है, नहीं, मेटिंग भी रैंडम है, सब कुछ रैंडम हो रहा है, लार्ज पॉपुलेशन है, उसके अंदर अलील फ्रिक्वेंसी और जीन फ्रिक्वेंसी कांस्टेंट रहेगी फ्रॉम जनरेशन टू जनरेशन, अगर कोई भी इवोल्यूशनरी इन्फ्लुएंस नहीं है, like natural selection, mutation, migration, genetic drift, ठीक है, और मतलब एक जेनेटिक ड्रिफ्ट भी होता है एंड एक वो भी होता है जीन फ्लो भी होता है। अब ये सारी चीज़ें क्या है इसको आगे हम देखेंगे, लेकिन अभी हमारा फोकस रहेगा किसके ऊपर कि हार्डी विनबर्ग इक्विलिब्रियम है क्या। सो, यहाँ पे अगर आप देखोगे तो सबसे पहले बात करते हैं किसके बारे में, जीन फ्रिक्वेंसी के बारे में एंड अलील फ्रिक्वेंसी के बारे में, या जीनोटाइप फ्रिक्वेंसी, जीन और अलील भी कह सकते हो, बट चलो ठीक है कोई बात नहीं। Gene frequency and genotype frequency, genotype frequency. अब जैसे यहाँ पे आप लोगों को दिख रहा है जीनोटाइप कैसे होते हैं, जीनोटाइप क्या होता है, जेनेटिक मेकअप ऑफ ऑर्गेनिज्म। यहाँ पे आपको क्या जीनोटाइप दिख रहा है, कैपिटल डब्ल्यू कैपिटल डब्ल्यू, यहाँ पे भी, यहाँ पे कैपिटल डब्ल्यू स्मॉल डब्ल्यू, यहाँ पे स्मॉल डब्ल्यू स्मॉल डब्ल्यू। तो आपके टोटल जीनोटाइप्स अगर आप काउंट करोगे तो कितने हैं, तीन, और यहाँ पे तीन, टोटल जीनोटाइप्स जो है आप लोगों के नाइन है। कैपिटल डब्ल्यू कैपिटल डब्ल्यू जो है आप लोगों के कितने जीनोटाइप्स हैं, एक दो and three four five six, six आप लोगों के कैपिटल डब्ल्यू कैपिटल डब्ल्यू है। कैपिटल डब्ल्यू और स्मॉल डब्ल्यू आप लोगों के कितने जीनोटाइप्स हैं, एक, अच्छा जी एक ही है, हाँ एक ही है। And small W small W कितने टाइप्स हैं, ये दो हैं, एक यहाँ पे एक यहाँ पे।
जीन्स देखोगे या अगर मैं बोलूँ तो अलील देखोगे, अलील ज़्यादा लिखना ठीक रहेगा। अगर मैं अलील्स यहाँ पे काउंट करूँ तो दो तरीके के अलील्स हैं हमारे, एक कैपिटल डब्ल्यू अलील है और एक स्मॉल डब्ल्यू अलील है। इसको लोग अलग अलग तरीके से बताते हैं कि अलील फ्रिक्वेंसी क्या होता है क्या नहीं होता, बट मैं बहुत सिंपल तरीके से बताऊंगा एंड वो मोस्टली वर्क भी करेगा। जैसे मान लो कि एक जीन के अंदर दो अलील है, तो आप पहले सारे के सारे अलील्स काउंट कर लो, टोटल अलील कितने हैं। यहाँ पे हमारे जीनोटाइप नाइन थे तो अलील्स कितने हो जाएंगे, एक जीन के अंदर दो होते हैं तो अलील्स कितने हो जाएंगे, एटीन हो जाएंगे। तो टोटल अलील्स कितने हैं, एट, एटीन है। कैपिटल डब्ल्यू कितने हैं इसमें से, एक, अच्छा सिक्स हमारे यहाँ पे कितने थे, कैपिटल डब्ल्यू कैपिटल डब्ल्यू, तो सीधा सीधा बारह अलील्स तो कैपिटल डब्ल्यू वाले हो गए बारह, और यहाँ पे एक तेरह, तो कैपिटल डब्ल्यू हमारे कितने हो गए, तेरह हो गए। स्मॉल डब्ल्यू हमारे कितने हो जाएंगे, यहाँ पे फोर एंड वन फाइव, ठीक है। अब फ्रीक्वेंसी कैसे निकालते हैं, आप लोगों ने पहले भी फ्रीक्वेंसी निकाली होगी, मैथ्स में भी निकाली होगी कि भाई देखो जो भी टोटल है, ठीक है, जिसकी भी आपको निकालनी है, जैसे मान लो कैपिटल डब्ल्यू कैपिटल डब्ल्यू की निकालनी है तो उसका नंबर, सॉरी उसका नंबर डिवाइडेड बाय टोटल, ठीक है, मल्टीप्लाई करना है, डिवाइड करना है हंड्रेड से, वो बात की बात है, but divided by total, total कितना है, नाइन था, सॉरी टोटल। अलील फ्रिक्वेंसी निकालनी है तो कैपिटल डब्ल्यू जो है थर्टीन है, thirteen divided by eighteen. Small W की निकालनी है तो फाइव डिवाइड बाई एटीन। वो फ्रीक्वेंसी यानी कि कितनी बारी टोटल में कितनी बारी वो देखने को मिल रहा है, तो जो इतनी बारी देखने को मिलता है अपॉन में टोटल, ऐसे फ्रीक्वेंसी निकालते हैं, ठीक है। ये हमारा क्या कहला जाएगा, जैसे मान लो अगर मैंने कैपिटल डब्ल्यू को निकाला थर्टीन बाई एटीन करके निकाला तो वो क्या निकल जाएगा हमारा, इट विल बी अपना gene frequency, allele frequency of capital W. Five by eighteen करूंगा तो क्या निकलेगा, allele frequency of small W. और आप इसको ऐसे कह सकते हैं, कैपिटल वर्ड जो होता है हमारा, कैपिटल लेटर्स में हम किसको रिप्रेजेंट करते हैं, डोमिनेंट को, ठीक है। सो आप वो कह सकते हैं डोमिनेंट अलील फ्रीक्वेंसी या homozygous sorry recessive allele frequency, ठीक है। सो अब इसी बेसिस पे हमारे जो हार्डी वीनबर्ग थे उन्होंने दो इक्वेशन दी थी, P plus Q is equal to one and P square plus two P Q plus Q square is equal to one. ये जो इक्वेशन आप लोगों को दिख रही है, this is for allele frequency. ये किसके लिए है, अलील फ्रीक्वेंसी के लिए है। ये जो नीचे आप लोगों को इक्वेशन दिख रही है, this is for genotype frequency, genotype frequency. अब इसमें क्या-क्या मतलब कह सकते हैं कि P क्या रिप्रेजेंट कर रहा है, Q क्या रिप्रेजेंट कर रहा है, एक बारी वो देख लेते हैं। ओके, सबसे पहले let's come to the point जहां पे अलील फ्रीक्वेंसी दे रखी है। अलील फ्रीक्वेंसी के अंदर P जो है वो रिप्रेजेंट करता है क्या, डोमिनेंट अलील की फ्रीक्वेंसी, एंड Q रिप्रेजेंट करता है रिसेसिव अलील की फ्रीक्वेंसी। अगर नीचे वाली इस क्वेश्चन पे आए जहां, जहां पे जीनोटाइप फ्रीक्वेंसी दे रखी है, तो पी स्क्वायर जो है वो रिप्रेजेंट करेगा डोमिनेंट का जीनोटाइप का फ्रीक्वेंसी, यानी कि होमोजाइगस डोमिनेंट का फ्रीक्वेंसी, ठीक है, होमोजाइगस डोमिनेंट का फ्रीक्वेंसी रिप्रेजेंट कर रहा है, that is capital W capital W. Q square represent करता है किसको? होमोजाइगस रिसेसिव वाली को, that is small W small W. And two P Q represent करता है किसको? हेटेरोजाइगस को, जहां पे हम लोगों को कैपिटल डब्ल्यू और स्मॉल डब्ल्यू दे रखा था। <coughs> ठीक है, तो उसमें क्या बोला है कि भाई देखो बात ऐसी है कि सम ऑफ अलील फ्रीक्वेंसी या sum of genotype frequency it will always be one और वी कैन से कांस्टेंट। अगर वन नहीं हुआ तो यानी कि वहां पे evolution हो रहा है, अगर वन के बराबर आया तो वहां पे evolution नहीं हो रहा है। ठीक है, अब एग्जाम में क्वेश्चन यहाँ पे कैसे बनते हैं कैसे नहीं बनते हैं, आप लोगों को ना ये देखो यहाँ पे लिखा भी हुआ है dominant allele frequency and recessive allele frequency, यहाँ पे होमोजाइगस डोमिनेंट की फ्रीक्वेंसी, हेटेरोजाइगस एंड यहाँ पे होमोजाइगस रिसेसिव की फ्रीक्वेंसी। एग्जाम में क्वेश्चन कैसे बनते हैं जरा करके देखते हैं। हम लोगों से एग्जाम में ना एक पॉपुलेशन का डेटा दे रखा होता है कि भाई देखो इतनी बड़ी पॉपुलेशन है, यहाँ पे ऐसे ऑफस्प्रिंग है या इतने नंबर ऑफ ऐसे हैं फ्रॉक्स, जैसे फ्रॉक का एग्जाम्पल दे रखा है, तो इतने नंबर ऑफ ऐसे एनिमल्स हैं, इतने नंबर ऑफ ऐसे एनिमल्स हैं, आप ये बताओ कि यहाँ पे evolution हो रहा है या नहीं हो रहा है, या यहाँ पे नेचुरल सिलेक्शन हो रहा है नहीं हो रहा है, माइग्रेशन या जो भी एवोल्यूशनरी प्रोसेस जो है उसमें से किसी एक का नाम लिख देते हैं एंड फिर पूछते हैं कि वो हो रहा है या नहीं हो रहा। ठीक है, सो <clears throat> जैसे कि अगर मैं बात करूं सबसे पहले यहाँ पे 500 फ्रॉक्स दे रखे हम लोगों को, ठीक है, सब कुछ अच्छे तरीके से विजिबल भी होगा। यहाँ पे दे रखा है 375 डार्क ग्रीन फ्रॉक्स एंड यहाँ पे दे रखा है लाइट ग्रीन फ्रॉक्स, उसको एक्स लिख दिया है, लाइट ग्रीन फ्रॉक्स का नंबर नहीं दिया है। <coughs> सॉरी, माफी चाहते हैं, <coughs> तबीयत ठीक नहीं हुई अभी। अब <coughs> इस क्वेश्चन में बच्चे गलतियां क्या करते हैं ना, हम लोगों को 500 फ्रॉक्स दे रखे हैं, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। हम लोगों को 375 ग्रीन फ्रॉक्स दे रखे हैं और हम लोगों को एक्स लाइट ग्रीन दे रखे हैं, ठीक है। अब इसमें बच्चे गलतियां क्या करते हैं या कंफ्यूजन कहां पे होता है, ये जरा समझने वाला पॉइंट है। जैसे यहां पे लिखा है ना कि 375 ग्रीन फ्रॉक्स हैं, बच्चे क्या करते हैं 500 में से 375 माइनस करते हैं, आंसर कितना आएगा 125, ठीक है। अब उनको लग जाता है कि ये हमारा ग्रीन का फ्रीक्वेंसी हो गया, ठीक है, यानी कि अगर मैं फ्रीक्वेंसी निकालनी होगी तो कैसे निकालोगे अब, 375 डिवाइडेड बाय 500, आपका जो भी आंसर आएगा फ्रीक्वेंसी निकल जाएगी। अब बच्चों को लगता है कि यार ये तो इसकी फ्रीक्वेंसी आ गई, ये इसकी फ्रीक्वेंसी आ गई, पी प्लस क्यू करके आंसर निकाल दूंगा और टू पी मतलब P square plus two P Q लगा के आंसर निकाल दूंगा, और ये एग्जाम में क्वेश्चन हो जाता है पूरा का पूरा गलत। अब सवाल है कि भैया गलत कैसे हो जाता है।
जब भी आप लोगों को एग्जाम में क्वेश्चन दिया जाए, सबसे पहले ये जानने के लिए कोशिश करिए कि वहां पे आपको मेंशन क्या कर रखा है, जीनोटाइप फ्रीक्वेंसी दे रखा है या अलील फ्रीक्वेंसी दे रखा है। जैसे कि इस क्वेश्चन में आप लोगों को अलील फ्रीक्वेंसी नहीं दिया गया है। अब ये कैसे पता लगेगा? यहाँ पे बोला है डार्क ग्रीन फ्रॉग, यहाँ पे बोला है लाइट ग्रीन फ्रॉग, इतने इतने हैं, ठीक है। डार्क ग्रीन कलर किस वजह से आएगा? सिर्फ कैपिटल डब्ल्यू की वजह से आ जाएगा क्या? या अगर मतलब मैं कह रहा हूँ कि डार्क ग्रीन कलर का फ्रॉग है तो उसके अंदर सिर्फ एक अलील प्रेजेंट होगा क्या? जाहिर सी बात है अलील तो दो होंगे ना, चाहे कैपिटल डब्ल्यू हो स्मॉल डब्ल्यू हो, अलील तो दो ही होंगे ना। ठीक है, लेट्स करेक्ट इट अगेन. अब यहाँ पे फिर से समझने की कोशिश करते हैं। वैसे क्वेश्चन में मेंशन होगा कि अलील फ्रीक्वेंसी है या जीनोटाइप फ्रीक्वेंसी है, बट अगर ना मेंशन हो थोड़ा सा दिमाग लगाना। मैं मान लेता हूँ कि यहाँ पे मेरे को दे रखा है डार्क ग्रीन फ्रॉग जो है उसका नंबर कितना दे रखा है, 375, ठीक है। और लाइट ग्रीन मैं निकाल सकता हूँ। कैसे निकाल सकता हूँ? लाइट ग्रीन मैं निकाल सकता हूँ, अगर मैं 500 में से 500 में से 375 माइनस करूंगा तो मेरा ये आ जाएगा, कितना आ जाएगा, 125 फ्रॉग आ जाएगा। अब इसमें एक और जगह गलतियां होती हैं। कौन सी जगह गलतियां होती हैं? <coughs> सॉरी, डार्क ग्रीन फ्रॉग के अंदर आप लोगों के दो जीनोटाइप्स पॉसिबल हैं, कैपिटल डब्ल्यू, कैपिटल डब्ल्यू और स्मॉल डब्ल्यू। तो यहां पे आपको जो ये जीनोटाइप फ्रीक्वेंसी दे रखी है, it is not of capital W capital W, ये दोनों की है। और बच्चे इसको कभी ध्यान में रखते ही नहीं है, उनको लगता है डार्क ग्रीन है तो कैपिटल डब्ल्यू कैपिटल डब्ल्यू या जो भी कह लो, मतलब मैं कह रहा हूँ फ्रॉक का कुछ भी ले लो, कैपिटल जी कैपिटल जी ले लो, कोई दिक्कत नहीं है, जैसा तुम्हें ठीक लगे। मेरे दिमाग में वो एग्जाम्पल चल रहा था इसलिए मैंने ले लिया था, कैपिटल जी स्मॉल जी, ठीक है, दोनों का है, एक का नहीं है। हाँ, लेकिन एक बेनिफिट है हम लोगों को कि जब हम लोगों ने 500 में से माइनस करा 375 को, तो हम लोगों के पास लाइट फ्रॉक की फ्रीक्वेंसी आई स्मॉल जी स्मॉल जी, ये हम लोगों ने ठीक करा। अब इसकी फ्रीक्वेंसी निकालते हैं, है ना, कैसे निकालें, 125 डिवाइडेड बाय 500, और या इसको अगर आप इक्वेशन में लिखना चाहेंगे तो ऐसे भी लिख सकते हो, देखो पी स्क्वायर प्लस में टू पी क्यू प्लस में Q square is equal to one. अब मैंने ये वाली ये वाला इक्वेशन क्यों लिखा है, क्योंकि मेरे पास जीनोटाइप फ्रीक्वेंसी है, मेरे पास एलील फ्रीक्वेंसी नहीं है, इसलिए मैंने ये वाला इक्वेशन लिखा है। मेरे को इसमें से किसी की भी जीनोटाइप फ्रीक्वेंसी नहीं पता है एक्सेप्ट किसकी, लाइट फ्रॉग। लाइट फ्रॉग की फ्रीक्वेंसी मेरे को पता है, यानी कि मेरा क्यू स्क्वायर जो है मेरे को पता है, लेकिन क्यू स्क्वायर निकालने से पहले मेरे को क्यू निकालना पड़ेगा पहले, है ना। और क्यू कैसे निकालेंगे हम, 125 डिवाइडेड बाय
फाइव हंड्रेड। तो अगर आप इसको ऐसे भी लिख सकते हो one twenty five, five into hundred. थोड़ा सा ईजी करने के लिए मैंने इसको ऐसे लिख दिया है। फाइव टू ज़ा टेन, टू बचेगा एंड फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव, ठीक है। सो ट्वेंटी फाइव बाई हंड्रेड और कितना हो जाएगा point two five. Point two five आपका किसके बराबर आ रहा है, ये आपके बराबर आएगा क्यू स्क्वायर के बराबर। अब बोलोगे भैया क्यू स्क्वायर क्यों, क्योंकि ये हमारी जीनोटाइप फ्रीक्वेंसी है किसकी, लाइट ग्रीन फ्रॉक की। तो जब मैंने फ्रीक्वेंसी निकाली 125 डिवाइडेड बाय 500, तो मेरा ये फ्रीक्वेंसी आया क्यू स्क्वायर के बराबर आ गया पॉइंट फाइव। अब अगर मेरे को क्यू निकालना है यहाँ से, तो क्यू कितना आ जाएगा, under root of point two five and which is equal to point five. तो मेरा यहाँ पे क्या आ गया, पॉइंट फाइव आ गया, basically allele frequency of light frogs. अब ये मैंने क्यों निकाला, इससे मैं पी स्क्वायर निकाल लेता शायद, या पी स्क्वायर निकाल लेता तो टू पी क्यू नहीं निकाल पाता। या मैंने ये इसलिए निकाला है ताकि मेरे पास लाइट फ्रॉक की अलील फ्रिक्वेंसी आ जाए, उसकी हेल्प से मैं डार्क वाले की अलील फ्रिक्वेंसी निकाल सकता हूँ। सही करें ना, पॉइंट टू फाइव का अगर पॉइंट फाइव को पॉइंट फाइव से मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना आएगा, ट्वेंटी फाइव ही आएगा। फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव, जीरो फाइव जीरो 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 जीरो, ठीक है, पॉइंट टू फाइव ही आएगा, सही है। मेरे को लगा मैंने गलती ना कर दी हो बस। अब मैं यहाँ पे लिखता हूँ अलील फ्रिक्वेंसी की इक्वेशन। अलील फ्रिक्वेंसी मेरे को पता है कि it is equal to P plus Q बराबर वन। पी मेरे को नहीं पता लेकिन मेरे को क्यू पता है, point five is equal to one. तो पी कितना आ जाएगा, P is equal to point five. P और क्यू आप लोगों का पॉइंट फाइव पॉइंट फाइव आ रहा है। अगर आप इसको चेक करना चाहें तो दोनों को इक्वेशन में प्लेस करके पी प्लस क्यू करोगे तो वन के बराबर ही आएगा। तो उससे भी चेक कर सकते हो कि आपका आंसर सही आ रहा है या नहीं आ रहा। अब यहाँ से अगर मेरे को निकालनी हो क्या, जीनोटाइप फ्रीक्वेंसी ऑफ होमोजाइगस डोमिनेंट या हेटेरोजाइगस, मैं सब निकाल सकता हूँ। कैसे, मेरे पास पी कितना है, पॉइंट फाइव है, क्यू भी कितना है, पॉइंट फाइव है। अब मेरे को पी स्क्वायर अगर निकालना है तो मैं सिंपली निकाल सकता हूँ पॉइंट फाइव का स्क्वायर कितना आ जाएगा, पॉइंट टू फाइव। मेरे को अगर क्यू स्क्वायर निकालना है, क्यू स्क्वायर तो मेरे को पता भी है पॉइंट टू फाइव ही है, ठीक है। अब मेरे को टू पी क्यू निकालना है तो मैं निकाल सकता हूँ कैसे, two into point five multiply by point five, तो ये कितना हो जाएगा, टू फाइव इंटू टू, तो पॉइंट फाइव हो जाएगा ये भी, ठीक है। इस तरीके से निकाल सकते हैं और इक्वेशन में प्लेस करके चेक भी कर सकते हो कि करेक्ट है या इनकरेक्ट है।
कैसे करोगे? ये कितना आया, पॉइंट टू फाइव आया, प्लस में two into point five, point five plus में पॉइंट टू फाइव। क्या ये वन के बराबर आ रहा है? चेक कर लेते हैं। Point two five, point two five कितना हो जाएगा, point five zero. And two P Q हम लोगों ने सॉल्व करा था, ये कितना आया था, पॉइंट फाइव ही आया था, तो ये भी वन के बराबर आ रहा है। तो इस तरीके से भी हम चीज़ों को चेक भी कर सकते हैं, ठीक है। ये आप लोगों की फ्रिक्वेंसी हो गई है किसकी, हेटेरोजाइगोट्स की, यानी कि जिनका genotype capital G small G है। ये आप लोगों की स्मॉल जी वाले की हो गई है, स्मॉल जी स्मॉल जी। ये आप लोगों की कैपिटल जी कैपिटल जी की हो गई है। This is allele frequency of small G, this is capital G. तो इस तरीके से इस क्वेश्चन को सॉल्व करना होता है। एंड यहाँ पे मैंने एक एग्जांपल दिया है, तो आप लोग क्या कहते हैं कोशिश करिएगा कि और भी इसके एग्जांपल्स ट्राई करिए, जितने प्रैक्टिस करोगे उस क्वेश्चन की उतना ही तभी जाके काम बनेगा, वरना ऐसा समझ में नहीं आता ये, ठीक है। <clears throat> नाउ अब बात करते हैं किसके बारे में कि ऐसे कौन-कौन से फैक्टर्स हैं जो अफेक्ट करते हैं हार्डी वाइनबर्ग इक्विलिब्रियम को। तो पहला जो बेसिक फैक्टर है वो <clears throat> सिंपल सी बात यह है, देखो भाई कोई भी एक ऐसा प्रोसेस जिसकी वजह से evolution होता है वो हार्डी वाइनबर्ग इक्विलिब्रियम को अफेक्ट करेगा। एंड उसमें से सबसे पहले यहाँ पे देखो दे रखा है जीन माइग्रेशन और gene flow. Now what is gene migration और जीन फ्लो? क्या बॉडी से जीन्स निकल के खुद चले जाते हैं या जीन्स निकल के एक जगह से दूसरी जगह चले जाते हैं, इसको हम जीन माइग्रेशन कहते हैं? नहीं, जाहिर सी बात है कि अगर जीन का माइग्रेशन कैसे होगा, अगर कोई इंडिविजुअल जो है वो एक जगह से दूसरी जगह जाता है तो उसकी बॉडी के अंदर जो जीन्स हैं वो भी एक प्लेस से दूसरी जगह चले जाएँगे। इसी को हम कहते हैं जीन माइग्रेशन और जीन फ्लो। कैसे? Just case, let's take example. मान लो कोई अमेरिका में फीमेल है, वो इंडिया आई, ठीक है, इंडिया में उनको कोई पसंद आ गया एंड उन्होंने शादी कर ली। अब जिस पर्सन से, जिस मेल की फैमिली में उनकी शादी हुई थी, उस फैमिली में जो ऑलरेडी जीन्स थे वहाँ से एक बाहर से जीन आया है, क्योंकि जाहिर सी बात है कि उनकी बॉडी के अंदर जो जीन्स होंगे वो थोड़ा डिफरेंट होंगे। मैं नहीं कह कि सारे के सारे डिफरेंट है, जाहिर सी बात है सबका डीएनए ऑलमोस्ट सेम ही होता है, पॉइंट वन परसेंट डिफरेंट होता है, बट वो पॉइंट वन परसेंट डिफरेंट होगा। एंड अल्टीमेटली वो कहीं ना कहीं कुछ नए कैरेक्टर्स प्रोवाइड करेगा आइदर बेबी को या कमिंग जनरेशन को। तो ये क्या है हमारा कि वो ऐसा नहीं कि जीन्स को मतलब किसी पैकेट में लेके आई है, अपनी बॉडी के अंदर ही लेके आई है। उसी तरीके से फॉरेस्ट में भी होता है एंड क्या कहते हैं नेचर, नेचर में भी होता है। बहुत सारे पॉपुलेशंस में ऐसा होता है कि कोई एक स्पीसीज निकला और वो दूसरी जगह चला गया, तो उसके अंदर जो जीन्स वगैरह हैं वो कहीं और चले जाते हैं। तो इसको भी उसी तरीके से रिलेट करके देखेंगे अभी हम। तो जीन माइग्रेशन और gene flow, genetic drift, mutation, genetic recombination और नेचुरल सिलेक्शन, ये सारे के सारे ऐसे फैक्टर्स हैं जो हार्डी वाइनबर्ग इक्विलिब्रियम को अफेक्ट करते हैं, ठीक है। सबसे पहले हम लोग बात करते हैं किसके बारे में, <clears throat> जीन फ्लो के बारे में। अब जीन फ्लो क्या होता है क्या नहीं होता उसको ज़रा देखो।
<clears throat> सबसे पहले बोला गया क्या, मूवमेंट ऑफ अलील्स इनटू और out of the population as a result of immigration और एमिग्रेशन। इमिग्रेशन यानी कि अंदर आना, एमिग्रेशन यानी कि बाहर जाना पॉपुलेशन से, उसको हम क्या कहते हैं, उसको हम कहते हैं जीन फ्लो। एग्जाम्पल के तौर पे जैसे मैंने अभी आप लोगों को एग्जाम्पल दिया था, यहाँ से कोई अगर मान लो बीटल इस तरफ आया तो इस पॉपुलेशन के अंदर ब्राउन बीटल एंटर कर चुका है, एंड जब ये आपस में रिप्रोड्यूस करेंगे तो जाहिर सी बात है कि there will be some new genes combinations या न्यू, uh, जेनेटिक रिकॉम्बिनेशंस, तो कुछ नई चीज़ें हम लोगों को देखने को मिलेंगी या नए जीन कॉम्बिनेशन देखने को मिलेंगे। और नए जीन कॉम्बिनेशन देखने को मिलेंगे तो अल्टीमेटली आप कह सकते हो कि जो फ्रीक्वेंसी है, जीनोटाइप फ्रीक्वेंसी या एलील फ्रीक्वेंसी, वो तो ख़राब हो ही गई है। यहाँ से अगर कोई वहाँ पर जाएगा तो सेम चीज़ होगी। तो जीन फ्लो क्या होता है, जब किसी ऑर्गेनिज्म का इमिग्रेशन और माइग्रेशन की वजह से चेंज आए किसमें, अलील फ्रीक्वेंसी में और जेनेटिक, अ, जीनोटाइप फ्रीक्वेंसी में, ठीक है। अब यहाँ पे जैसे देखा है जेनेटिक ड्रिफ्ट। जेनेटिक ड्रिफ्ट क्या होता है, इसको हम पहली बात तो सीवल राइट इफेक्ट भी कहते हैं। एक साइंटिस्ट थे हमारे सीवल, उन्होंने उनके बारे में बताया था। न्यू जन, uh, न्यू एलील्स और genes are added to the new population, या न्यू जीन्स और alleles are added to the new population and these are lost from the old population by chance. तो जेनेटिक ड्रिफ्ट का सबसे खास बात क्या है कि ये एक बाय चांस इवेंट है। बाय चांस इवेंट यानी कि it is because of some natural disaster और कैलामिटी की वजह से होता है मोस्टली। अब जैसे एग्जांपल के तौर पे यहाँ पे छोटी पॉपुलेशन का एग्जांपल दे रखा है कि यहाँ पे, अ, ब्राउन कलर के बीटल्स थे और ग्रीन कलर के बीटल्स थे। कोई आदमी चलते हुए आया, उसका गलती से पैर, अ, पैर इस तरीके से पड़ा कि सारे के सारे ग्रीन बीटल्स मर गए। तो ब्राउन वाले ने अपनी क्या कर दी, अपनी पॉपुलेशन बढ़ा ली। या आप कह सकते हो कि जैसे ही उस आदमी का पैर इन ग्रीन बीटल्स पे पड़ा तो ग्रीन बीटल्स की जो एलील फ्रीक्वेंसी थी वो वहाँ से कम हो गई, एंड अल्टीमेटली जो, अ, अलील फ्रीक्वेंसी या genotype frequency of brown beetles थी वो इंक्रीज हो गई। तो जेनेटिक ड्रिफ्ट भी क्या करवा रहा है, चेंज करवा रहा है किसके अंदर, अलील फ्रीक्वेंसी और जीनोटाइप फ्रीक्वेंसी के अंदर, ठीक है। उसी तरीके से इसके अंदर हम लोगों को दो एग्जांपल देखने को मिलते हैं, एक होता है हमारा फाउंडर्स इफेक्ट और एक होता है हमारा बॉटल नेक इफेक्ट। क्या है ये फाउंडर्स इफेक्ट और बॉटल नेक इफेक्ट, देख लेते हैं इसको जरा ध्यान से। <clears throat> Now when a small group of person, जिसको हम फाउंडर्स कहते हैं, leave their homes to find a new settlement, the population in new settlement may have different genotype frequencies from that of the parent population. अब एग्जाम्पल के तौर पे ये मैंने यहाँ पे स्टेटमेंट्स क्यों लिखवाई है, क्योंकि आप लोगों को थोड़ा सा लिखने में दिक्कत आती है चैप्टर को, इसलिए मैंने यहाँ पे स्टेटमेंट्स भी लिखवा रखी हैं। यहाँ पे जैसे आप देख रहे हो कि इनिशियली इस पॉपुलेशन को अगर देखोगे तो यहाँ पे आपको ग्रे कलर के और ब्राउन कलर के दोनों रैबिट्स दिख रहे हैं। इस पॉपुलेशन का अपना कोई अलील फ्रीक्वेंसी होगा, जीनोटाइप फ्रीक्वेंसी होगा। अब इस पॉपुलेशन से मान लेते हैं हम कि एक ग्रे रैबिट निकला और वो दूसरी जगह पे चला गया, या दो निकले दूसरी जगह पे चले गए। अब हुआ क्या कि ब्राउन वाला रैबिट तो नहीं गया था, तो ग्रे वाले वहां पे गए, वो रिप्रोड्यूस करे, उन्होंने अपनी पॉपुलेशन बढ़ाई। तो अब जो इनिशियल पॉपुलेशन थी और जो फाइनल पॉपुलेशन है, आप देख सकते हैं कि फाइनल पॉपुलेशन के अंदर सिर्फ और सिर्फ ग्रे कलर के रैबिट्स हैं। तो दोनों का अलील फ्रीक्वेंसी और जीनोटाइप फ्रीक्वेंसी चेंज हो गया है।
तो इसी को हम क्या कहते हैं, फाउंडर्स इफेक्ट कहते हैं। क्या कि when a small group of person और या कह सकते हैं founders leave their homes to find a new settlement, the population in new settlement have different genotype frequency from that of the parent population. Formation of different genotype in new settlement is called founders effect. तो ये जो नया जीनोटाइप बन रहा है नए सेटलमेंट में, या नया जीनोटाइप फ्रीक्वेंसी देखने को मिल रहा है न्यू सेटलमेंट के अंदर, that is called founders effect. <coughs> ठीक है, उसी को हम क्या कहते हैं, फाउंडर्स इफेक्ट कहते हैं। ओके, चलो बहुत बढ़िया। अच्छा जी, आगे चलते हैं। दूसरा हमारा क्या है, बॉटलनेक इफेक्ट। अब बॉटलनेक इफेक्ट क्या होता है, सॉर्ट ऑफ जेनेटिक ड्रिफ्ट की तरह ही है, बट कोई बात नहीं, देख लेते हैं। When the size of population is severely reduced, events like natural disasters, earthquakes, flood, fires can decimate a population, killing most individuals and leaving behind small random assortment of survivors. अब जैसे एग्जांपल के तौर पे ये आपके पास एक बॉटल है, आपने इस बॉटल को अच्छे तरीके से मिक्स करा, मिक्स करा, मिक्स करा, मिक्स करा, आपको नहीं पता है कि कौन से कलर की बॉल कहाँ पे है कहाँ पे नहीं है। इसमें डिफरेंट टाइप्स ऑफ बॉल्स हैं, लाइट ऑरेंज है, रेड है और ग्रीन कलर की बॉल्स हैं। तो मान लेते हैं कि तीन तरीके की यहाँ पे स्पीसीज हैं। <clears throat> आपने सबको क्या करा, मतलब स्पीसीज क्या, स्पीसीज सेम ही है, बट उसमें तीन तरीके के आप मान लो कि जैसे हमने रैबिट में देखा था कि रेड कलर, ब्राउन कलर का था, ग्रे कलर का था, तो यहाँ पर बीटल्स मान लो कि सारे के सारे बीटल्स हैं, एक रेड कलर का है, एक येलो कलर का है एंड एक ग्रीन कलर का है, या लाइट पिंक कलर, येलो भी दे रखा है क्या, नहीं, लाइट पिंक है और एक ग्रीन कलर का है। आपने इस बॉटल को शेक करा, बिना देखे बिना देखे शेक करा एंड पलट दिया। तो जब आपने पलटा इस बॉटल को तो एक नेचुरल इवेंट था। आपको नहीं पता कि इस ग्लास के अंदर कितने आ, मतलब बॉल्स गिरे या किस कलर के बॉल्स गिरे। जैसे इस ग्लास के अंदर बॉल जो गिर रहे हैं वो एक तो लाइट पिंक कलर का गिरा है कुछ बॉल्स एंड कुछ बॉल्स ग्रीन कलर के गिरे हैं। डार्क रेड वाली बॉल यहाँ पे इस ग्लास में आप लोगों को एक भी नहीं दिख रही है, यानी कि आप कह सकते हैं कि वो पॉपुलेशन पूरी की पूरी एलिमिनेट हो गई है। तो बॉटलनेक इफेक्ट जेनेटिक ड्रिफ्ट के अंदर ही आता है, मतलब ये कह सकते हो कि मास लेवल पर डिस्कशन कर रहे हैं इसका। और इसमें क्या होता है कि एक पॉपुलेशन जो है उसका जीनोटाइप और अलील फ्रिक्वेंसी चेंज कर जाता है बिकॉज ऑफ नेचुरल डिजास्टर। जैसे कि यहाँ पर हम लोगों ने देखा, ये आपका बॉटल पलटना क्या था, एक नेचुरल डिजास्टर था। कभी कभी फॉरेस्ट के अंदर फॉरेस्ट फायर वाले जैसे सीन हो जाते हैं, फ्लड्स वगैरह आ जाती हैं ओशंस के अंदर, अर्थक्वेक्स वगैरह भी आते हैं। तो कभी कभी चांसेस बनते हैं कि एक पॉपुलेशन की स्पीसीज जो है वो वाइप आउट हो जाए या एलिमिनेट हो जाए, तो वो भी कॉज करता है क्या, change in allele frequency and genotype frequency. Okay, next क्या है, जीन पूल। जीन पूल क्या होता है, a gene pool represents the sum of total alleles of all genes present in a sexually reproducing population. ठीक है, एक मिनट रुकना, इसका कुछ वो लॉजिक है यहाँ पे देने का।
जीन पूल बस इसको ऐसे समझ लो, जीन पूल भी ना उसकी तरह ही है, जीन फ्लो की तरह। मतलब जीन पूल क्या है कि जैसे आपकी एक फैमिली है, उसके अंदर कितने टाइप्स ऑफ जीन्स प्रेजेंट है ना, वो एक जीन पूल कहलाएगा। जैसे यहाँ पे एक दिखा रखा है कि पिक्स की फैमिली है, इसके अंदर डिफरेंट टाइप ऑफ अलील्स और जीन्स हैं, तो ये इनकी फैमिली का क्या हो गया, जीन पूल हो गया। हर फैमिली का अपना जीन पूल होता है। कोई नया मेंबर ऐड होता है, यहाँ से लेफ्ट करता है तो जीन, जीन पूल के अंदर चेंज आता है, या जीन फ्रिक्वेंसी के अंदर, जीनोटाइप के अंदर चेंज आता है। मान लो कोई बाहर से नया मेंबर आया, उसके अंदर कुछ नई जीन्स होंगी, वो पूल में ऐड होंगी, और या कोई अंदर से कोई मेंबर गया तो उसके अंदर जो जीन्स होंगी वो यहाँ से हट जाएंगे। तो जीन पूल एक तरीके से कलेक्शन ऑफ जीन्स है जो एक कम्युनिटी के अंदर, स्पीसीज के अंदर देखने को मिलती है। उसके अंदर इमिग्रेशन और एमिग्रेशन से चेंजेस देखने को मिलते हैं। जेनेटिक रिकम्बिनेशन, डुअल पेरेंटेज, ठीक है, जैसे कि कुछ ऑर्गेनिजम्स होते हैं या सेक्सुअल रिप्रोड्यूसिंग ऑर्गेनिजम्स जो होते हैं उसमें मेल एंड फीमेल होते हैं, तो वो जब रिप्रोड्यूस करते हैं तो क्रॉसिंग ओवर वगैरह होता है, फ्यूजन ऑफ गैमीट्स वगैरह होता है, इंडिपेंडेंट असॉर्टमेंट ऑफ क्रोमोसोम्स होता है, जिस वजह से नए अलील्स वगैरह बनते हैं, नए कॉम्बिनेशंस आते हैं, तो ये भी कॉज करता है क्या, चेंज इन अलील फ्रीक्वेंसी और जीनोटाइप फ्रीक्वेंसी। ओके, सो ये सारे फैक्टर्स थे हमारे जो अलील फ्रीक्वेंसी के अंदर और जीनोटाइप फ्रीक्वेंसी के अंदर चेंजेस कॉज करते हैं। इन सबको याद रखना है। एग्जाम में आप लोगों से डायरेक्टली क्वेश्चन पूछे जाते हैं कि कौन-कौन से फैक्टर्स हैं जो अलील फ्रीक्वेंसी के अंदर और जीनोटाइप फ्रीक्वेंसी के अंदर चेंजेस करते हैं। नेक्स्ट टॉपिक हमारे यहाँ पे आने वाला है, that is natural selection, mechanism of natural selection. काफ़ी इंटरेस्टिंग है और एग्जाम में इसके ऊपर भी क्वेश्चंस काफ़ी अच्छे अच्छे आते हैं और थोड़े वैसे आते हैं, एक तरीके से कह सकते हो कि थोड़े कॉन्सेप्चुअल बेस्ड आते हैं। नेचुरल सिलेक्शन जो है नेचर में तीन तरीके से ऑपरेट करता है। किस तरीके से? <clears throat> वैसे नेचुरल सिलेक्शन तो बता ही चुके हैं ना हम लोग, क्या होता है क्या नहीं होता, तो बताने की जरूरत नहीं आएगी। <clears throat> कोई भी अगर पॉपुलेशन है नेचर के अंदर, तो उस पॉपुलेशन के अंदर डिफरेंट टाइप ऑफ स्पीसीज देखने को मिलते हैं। जैसे कि अभी हम लोग देख रहे थे कि एग्जांपल ले रहे थे उसका, ब्राउन कलर के बीटल्स, रेड कलर के बीटल्स, ग्रीन कलर के बीटल्स। तो उसी तरीके से हर स्पीसीज के अपने अपने टाइप्स होते हैं। नेचुरल सिलेक्शन सबको फेवर नहीं करता, वो करता है कुछ कह सकते हो पर्टिकुलर सेट ऑफ स्पीसीज को या कुछ रिस्पेक्टिव चीज़ों को फेवर करता है, और जिन स्पीसीज को फेवर करता है वो आगे बढ़ती हैं या वो फ्लरिश करती हैं या वो ग्रो करती हैं। तीन तरीके के नेचुरल सिलेक्शंस होते हैं हमारे। एक होता है स्टेबलाइजिंग, नीचे वाला छुप गया थोड़ा सा, हाँ, एक होता है स्टेबलाइजिंग, एक होता है डायरेक्शनल, एंड एक होता है हमारा डिसरप्टिव। तो मैं यहाँ पे मेंशन कर देता हूँ स्टेबलाइजिंग, डायरेक्शनल एंड डिसरप्टिव।
ठीक है, नाउ व्हाट इज स्टेबलाइजिंग? कभी-कभी एक पॉपुलेशन के अंदर ना दो एक्सट्रीम ऑर्गेनिजम्स को छोड़ करके मीन पॉपुलेशन को सर्वाइव की, अ, स्टेबल, अ, वो करा जाता है, सपोर्ट किया जाता है। एग्जाम्पल के तौर पे अगर हम अपनी देखें ह्यूमंस के केस में देखें, छोटे बच्चे हैं एंड बूढ़े हैं और एडल्ट्स हैं, तो अगर आप क्या कहते हैं वो देखोगे, मतलब हमारी पॉपुलेशन अगर आप देखोगे तो मेरे को लगता है कि सबसे ज़्यादा अडल्ट्स ही होंगे, क्योंकि वो सबसे ज़्यादा क्या है एक तरीके से हेल्दी हैं, सबसे ज़्यादा स्ट्रांग है, इम्यूनिटी वगैरह काफ़ी अच्छी है, बायोलॉजिकली सबसे ज़्यादा फिट है, तो उनका पॉपुलेशन बहुत ज़्यादा रहता है। ठीक है, अब बहुत सारे बच्चे बोलेंगे कि भैया जब तक बेबीज़ नहीं होंगे तो एडल्ट्स कैसे होंगे? हाँ ठीक है, मान लिया, लेकिन होता क्या है कि कुछ कुछ बेबीज़ जब बॉर्न होते हैं तो उनकी डेथ हो जाती है। ठीक है, अब आप ये बोलोगे जितने बेबीज़ थे वो तो एडल्ट्स ही बने हैं ना, बने हैं, लेकिन अभी आप अगर कंपेयर भी करोगे ना चार्ट, तो आपको अडल्ट की पॉपुलेशन जो है हम ज़्यादा देखने को मिलेगी। बेबीज़ जो है हाँ है, उनकी पॉपुलेशन भी होगी, ऑलमोस्ट क्लोज होगी बट कम होगी। या अगर इसको इस एग्जाम्पल से नहीं समझना तो आप ऐसे समझो, एक बार इसको यहाँ पे मैं ज़रा लेके आता हूँ तुम लोगों को यहाँ पे। ठीक है, स्टेबलाइजिंग को बैलेंसिंग सिलेक्शन भी कहते हैं। इसमें जो सिलेक्शन होता है वो एवरेज साइज इंडिविजुअल्स को फेवर करता है। ओके, अब एवरेज साइज इंडिविजुअल से क्या मतलब है, ये देखो example, it occurs in all populations and tends to eliminate extremes of the population. जैसे कि there is optimum wing length for hawk of a particular size. Hawk के विंग्स के लिए एक ऑप्टिमम लेंथ होती है, ठीक है, with certain mode in life in given environment. ठीक है, stabilizing selection operates through differences in breeding potential and will eliminate those hawks with wing spans larger or smaller in optimum length. तो हॉक्स जो होते हैं उनकी एक ऑप्टिमम विंग लेंथ होती है। स्टेबलाइजिंग सिलेक्शन जो होता है इस तरीके से ऑपरेट करता है कि जो बड़े वाले होते हैं और छोटे वाले होते हैं उनको एलिमिनेट कर देता है या उन और बीच वालों को जो है सपोर्ट करता है। एलिमिनेट का मतलब ये नहीं कि पूरा का पूरा गायब कर देना, आप ये कह सकते हैं मैक्सिमम वो सपोर्ट करता है किसको, एवरेज साइज विंग्स को। क्यों? क्योंकि जो बड़े विंग्स वाले होते हैं, छोटे विंग्स वाले होते हैं, उनको रिप्रोडक्शन वगैरह करने में थोड़ा प्रॉब्लम आता है, लेकिन एवरेज साइज इंडिविजुअल्स जो होते हैं उनको रिप्रोडक्शन करने में कोई प्रॉब्लम नहीं आता। तो इसलिए वहाँ पे वो जो एवरेज साइज या वो ऑर्गेनिजम्स जो मीन वैल्यू शो करते हैं, मीन फीचर्स शो करते हैं, उनको सपोर्ट मिल रहा है। एंड जब ऐसा होता है किसी भी सिलेक्शन के अंदर तो उसको हम क्या कहते हैं, स्टेबलाइजिंग या बैलेंसिंग सिलेक्शन कहते हैं। When selection favours the average या मीन साइज्ड ऑर्गेनिज्म या mean, uh, features, uh, mean, uh, organism showing sorry sorry इसको आप ऐसे कह सकते हो, when organism showing mean characters. ठीक है, तो when uh, when in natural selection
An organism win, an organism with mean characters is supported, तो उस कंडीशन को हम क्या कहते हैं, बैलेंसिंग और स्टेबलाइजिंग नेचुरल सिलेक्शन कहते हैं। ठीक है, बस मेरे को मतलब थोड़ा यह है कि कंफ्यूजन ना हो, बेसिक मीन करेक्टर्स जो हो, ना ज़्यादा वाला ना कम वाला, दोनों एक्सट्रीम्स को एलिमिनेट कर दिए हैं। कौन सपोर्ट हो रहा है, मीन वाला सपोर्ट हो रहा है। बड़े पंख भी नहीं चाहिए, छोटा पंख भी नहीं चाहिए, मीडियम लेंथ के चाहिए, उसी को सपोर्ट कर रहे हैं, तो उसको हम कहते हैं स्टेबलाइजिंग और बैलेंसिंग सिलेक्शन। ठीक है, जैसे कि <clears throat> आगे बढ़ते हैं यहाँ पे अब नेक्स्ट डायरेक्शनल। डायरेक्शनल में क्या है कि अभी हम लोगों ने बात करी थी कि इन केस ऑफ हॉक बड़े विंग वाला ना सपोर्ट हो रहा था ना छोटे वाला सपोर्ट हो रहा था, एवरेज वाला हो रहा था। डायरेक्शनल सिलेक्शन वहाँ वैसे वो होते हैं जो सिर्फ एक ही तरीके की स्पीसीज को सपोर्ट करें, या तो बड़े वाले को या तो छोटे वाले को। इसमें कोई मीन करेक्टर को सपोर्ट नहीं किया जाता, ना मीन वैल्यू को सपोर्ट नहीं किया जाता। ठीक है, जैसे कि इंडस्ट्रियल मेलानिज्म की अगर हम बात करें तो यहाँ पे हम हमेशा क्या केस पढ़ते हैं कि इसमें व्हाइट कलर का मॉथ होता है और ब्लैक कलर का मॉथ होता है। ठीक है, लेकिन इंडस्ट्रियल मेलानिज्म के दौरान अगर आप डिटेल में बुक पढ़ेंगे तो वहाँ पे आपको तीन मॉथ्स के बारे में बताएंगे, कुछ कुछ मॉथ्स ग्रे कलर के भी होते हैं। अब बात क्या है, जैसे एग्जाम्पल के तौर पे इंडस्ट्रियलाइजेशन से पहले जब लाइकेंस ग्रो कर रहे थे तो ट्री वाइट, वाइट कलर का था, तो वाइट कलर के मॉथ में वाइट तो दिखते थे नहीं, ब्लैक वाले दिख जाते थे और ग्रे वाले दिख जाते थे, तो इन दोनों का प्रेडेशन हो जाता था। इंडस्ट्रियलाइजेशन के बाद जब ट्री से लाइकेंस हट गए, ट्री ब्लैक कलर के हो गए, तो ब्लैक वाले मॉथ ने कैमोफ्लेज कर लिया, व्हाइट वाला दिख गया और ग्रे वाला भी दिख गया। अब बेचारा ग्रे वाला व्हाइट में भी परेशान है और ब्लैक में भी परेशान है। तो यहाँ पे पॉपुलेशन जो है या नेचुरल सिलेक्शन जो है किसको सपोर्ट कर रहा है, पॉपुलेशन के एक्सट्रीम्स को, या तो मतलब जो पूरा ब्लैक है या तो या पूरा व्हाइट है। तो वह जब सिलेक्शन इस तरीके से ऑपरेट करता है कि पॉपुलेशन को पॉपुलेशन के एक्सट्रीम्स को सपोर्ट करे, उसको हम क्या कहते हैं, डायरेक्शनल या प्रोग्रेसिव सिलेक्शन कहते हैं। डायरेक्शनल और प्रोग्रेसिव सिलेक्शन। एग्जाम में एक क्वेश्चन आया था, अभी आप लोगों का कुछ आप बुक वगैरह सॉल्व करते होंगे, नीट वगैरह सॉल्व करते होंगे तो वहां पे आपको मिल जाएगा। तो उसमें क्वेश्चन दे रखा था कि <clears throat> बेबीज हैं, ठीक है, तीन कैटेगरीज में उनको डिवाइड कर रखा था। एक का वेट बोला गया था कि वन टू से थ्री किलो केजीज के आसपास एक कुछ बेबीज का वेट था। एक कैटेगरी थी थ्री से फाइव वाली और एक कैटेगरी थी फाइव से सिक्स वाली। तीन कैटेगरीज बना दी, या टू से थ्री कर दो, थ्री से फोर कर दो, फोर से फाइव कर देते हैं। अब इसमें यह बोला गया कि यार देखो <coughs> जो कैटेगरी बी थी, मैं यहां पे मेंशन कर देता हूं, कैटेगरी ए या ए बी और सी, दो से तीन के जी एंड तीन से चार और चार से पाँच।
ठीक है, क्वेश्चन में क्या बोला कि 20 जो थी यानी कि 3 से 4 केजी वाली जो कैटेगरी थी वो 20 बच्चे जो थे वो ज़्यादा, मतलब वो ग्रो कर रहे थे ज़्यादा, जो छोटे वाले थे वो कमज़ोर थे एंड जो बड़े वाले थे वो ओवरवेट थे, तो उनको प्रॉब्लम हो रही थी। एंड जो ज़्यादा सर्वाइव कर पाए वो कौन से थे, 3 से 4 केजी वाले थे। तो इस कंडीशन में कौन सा सिलेक्शन ऑपरेट हो रहा है, तो यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो पॉपुलेशन के जो एक्सट्रीम्स हैं, हल्के वेट वाले, हैवी वेट वाले, उसको एलिमिनेट किया जा रहा है एंड मीन जो है 3 टू 4 केजी वाले उसको सपोर्ट किया जा रहा है या एवरेज वाले ऑर्गेनिज्म को सपोर्ट किया जा रहा है। तो this is an example of stabilising और बैलेंसिंग सिलेक्शन। इस तरीके से एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं, बट वो अलग-अलग तरीका है पूछने का। उसी तरीके से मॉथ्स वाले एग्जाम में आपसे पूछ सकते हैं कि कौन सा तरीके का नेचुरल सिलेक्शन होता है, स्टेबलाइजिंग, डायरेक्शनल, ठीक है, या डिसरप्टिव। डिसरप्टिव भी हम पढ़ेंगे, वो और भी इंटरेस्टिंग है। डिसरप्टिव में क्या होता है, पॉपुलेशन के ना एक्सट्रीम्स को सपोर्ट किया जाता है। ये तुम बाद में कहानी पढ़ लेना, है ना, ये तुम लोगों के लिए लिखी गई है, मेरे को नहीं जरूरत है इसकी। पॉपुलेशन के एक्सट्रीम्स का क्या मतलब है, जहाँ पे पॉपुलेशन का ना तो एवरेज सपोर्ट हो रहा है, ठीक है, अगर एवरेज सपोर्ट होता तो बीच में पीक मिलता, एक डायरेक्शन वाले सपोर्ट भी नहीं हो रहे कि अगर एक डायरेक्शन वाले या एक, अ, एक्सट्रीम वाले सपोर्ट हो रहे होते तो यहाँ पे पीक मिलता या इधर पीक मिलता। इस ग्राफ के अंदर या सॉरी इस डिसरप्टिव सिलेक्शन के अंदर पॉपुलेशन के दो एक्सट्रीम्स दोनों को सपोर्ट किया जाता है। इसको हम इसलिए डाइवर्सिफाइंग सिलेक्शन भी कहते हैं क्योंकि यहाँ पे दो स्पीसीज को सपोर्ट किया जाता है। जैसे कि यहाँ पे हमारी फिश है, ठीक है, ये फिश जो है दिस इज चिनुक सैल्मन। अब चिनुक सैल्मन फिश जो होती है इसके अंदर आपको तीन कंडीशंस देखने को मिलेगी, तीन कैटेगरीज देखने को मिलेगी। यहाँ पे मेल्स जो होते हैं तीन साइज में देखने को मिलते हैं, एक बहुत छोटा है, एक बीच साइज का है, एक बड़ा साइज का है। अब <clears throat> जब फर्टिलाइजेशन की टाइम आती है या रिप्रोडक्शन की टाइम आती है तो ये जब ये मीडियम साइज वाला बड़े से कॉम्पिटिट करेगा तो बड़ा वाला उसको जाहिर सी बात है कि लड़ वड़ के पीट देगा, खत्म कर देगा, बस सिस्टम हैंग, है ना। या आप कह सकते हैं बड़े वाले के साथ वो कॉम्पिटिट नहीं कर सकता क्योंकि बड़ा वाला जो है पावरफुल है। अच्छा, छोटे वाले के साथ वो कॉम्पिटिट करने जाएगा, छोटा सा है, निकल के भग करके फटाक से फीमेल के पास पहुंच जाता है छुप छाप के। अब बचा कौन सा बेचारा, खुद बच गया। तो <clears throat> इन चिनुक सालमन फिश जब फर्टिलाइजेशन की बारी आती है तो एक्सट्रीम लार्ज फिश जो है वो भी सक्सेसफुली फर्टिलाइज कर लेती है। कैसे? क्योंकि पावरफुल है ना यार, उसको तो कोई बोल ही नहीं सकता। एक्सट्रीम स्मॉल वन जो है वो भी फर्टिलाइजेशन कर लेती है। कैसे है? छोटी सी है, छुप करके निकल जाती है। रह कौन जाता है? मीडियम साइज। तो इस पॉपुलेशन के अंदर या इस कंडीशन के अंदर पॉपुलेशन के दो ऑर्गेनिज्म सपोर्ट हो रहे हैं, एक तो छोटा वाला और एक बड़ा वाला, यानी कि पॉपुलेशन के दो एक्सट्रीम सपोर्ट किए जा रहे हैं। इसी तरीके के सिलेक्शन को हम क्या कहते हैं? डिसरप्टिव सिलेक्शन या डाइवर्सिफाइंग सिलेक्शन कहते हैं। जब पॉपुलेशन के दो एक्सट्रीम्स को सपोर्ट किया जाए तो उसको हम क्या कहते हैं? डिसरप्टिव और डाइवर्सिफाइंग सिलेक्शन। ठीक है, ये चीज़ आप लोग याद रखनी है।
तो ये तीन तरीके के सिलेक्शंस थे NCERT में जो आप लोगों को मेंशन किए गए हैं। वहाँ पे ग्राफ बना के छोड़ दिया गया है, इतना डिटेल में समझाया नहीं गया है, तो आपको पता होना चाहिए क्योंकि इसके ऊपर एग्जाम में ना मतलब ऐसे क्वेश्चंस के ऐसे कॉन्सेप्ट्स के ऊपर ना काफ़ी कॉम्पिटेंसी बेस्ड क्वेश्चंस बनते हैं, तो अगर आइडिया हो तो काफ़ी अच्छी बात है। ठीक है, अब यहाँ पे देखो जियोलॉजिकल स्केल वाला जो पार्ट है ना, ये आप लोगों को मैं उससे करवा दूंगा, क्या कहते हैं ब्रीफ अकाउंट ऑफ evolution में इतना कुछ खास है नहीं। यहाँ पे एक टेबल दे रखी है जो कि मतलब बता रही है कि कौन सी स्पीसीज कब ओरिजिनेट हुई थी, और कुछ इसमें है नहीं। मैं आप लोगों को origin and evolution of man करवा देता हूँ, और उसके लिए मतलब एक सेशन लगा लेंगे जिसमें इंपॉर्टेंट क्वेश्चन डिस्कस करने होंगे, तो ब्रीफ अकाउंट ऑफ evolution उसमें हो जाएगा। ठीक है, क्योंकि ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ये एग्जाम में काफ़ी फ्रिक्वेंटली पूछा जाता है। चलो जी, so origin and evolution of man. About 15 million years ago, primates called Dryopithecus and Ramapithecus were existing. अब सवाल कैसे कैसे बनते हैं साथ साथ नोट करते रहना कि सबसे पहले प्राइमेट्स कौन कौन से मिले थे, ड्रायोपाइथेकस और रामापाइथेकस। अब इसके अंदर एक और सवाल बनेगा, they were hairy and walked like gorillas and chimpanzees. Ramapithecus was more man like. ये भी एक क्वेश्चन बनता है। नीट में सवाल पूछा गया है कि रामापाइथेकस, ड्रायोपाइथेकस इनमें से कौन सा ज्यादातर मैन लाइक होता है? So your answer would be Ramapithecus. जबकि ड्रायोपाइथेकस जो था वो कैसा था, वाज मोर एप लाइक। तो दोनों के अपने अपने इंटरेस्टिंग सवाल है, मतलब ये आप लोगों को पता होना चाहिए। रामापाइथेकस थोड़ा सा मैन लाइक था, थोड़ा सा ज्यादा अपस्ट्रेट था, ड्रायोपाइथेकस थोड़ा सा ज्यादा बेंड होके चलता था। ठीक है, नाउ अब few fossils of man like bones have been discovered in Ethiopia and Tanzania. These revealed hominid features leading to believe that about 3 to 4 million years ago, man-like primates walked in Eastern Africa. तो शुरुआत कहाँ से हुई? 15 मिलियन ईयर्स से, एंड अब कहाँ पहुंच गए हैं? 3.5, uh, 3 to 4 million years से पहुंच गए हैं। सबसे पहले यहाँ पे देखिए ईस्टर्न अफ्रीका के अंदर ही लोगों के फॉसिल्स मिले थे या ह्यूमंस के फॉसिल्स मिले थे। ओके, यहाँ पे हमारे आपके देख सकते हैं ये अपने ड्रापाइथेकस है, वो रामापाइथेकस है, दोनों को दिखाया गया है। एक चार्ट मेरे पास और है, एक मिनट रुको, पूरा का पूरा मैंने वो बना रखा है। हम्म, सो हाँ, यहाँ पे भी आप देख सकते हैं ऑस्ट्रेलोपाइथेकस, चलो उसमें ड्रामा, रामा ड्रायोपाइथेकस नहीं है, कोई बात नहीं, उसका वो देख लेंगे। बट रामापाइथेकस जो था हमारा इट वाज मोर, जैसे कि हम लोगों ने बोला था मैन लाइक, एंड ड्रायोपाइथेकस जो था हमारा इट वाज एप लाइक। तो ये थोड़ा सा एप लाइक है, वो थोड़ा सा मैन लाइक फीचर्स बॉडी के कुछ ऐसे थे, थोड़ा ज़्यादा, it was more close to man. दोनों देखने में चिंपैंजीज की तरह ही वॉक कर रहे हैं, सब कुछ वैसे कर रहे हैं, बट हाँ Ramapithecus were more man like. Now they were probably not taller than four, uh, four feet जो हम लोगों को अफ्रीका में मिले थे, बट वॉक्ड अपराइट। अब ये काफ़ी इंटरेस्टिंग सी चीज़ है कि
तीन से चार मिलियन ईयर्स अगो पहले ही लोगों ने अपराइट वॉक करना शुरू कर दिया था, ठीक है। Now two million years ago Australopithecus probably lived in East African grasslands. So अभी अफ्रीका की बात हो रही है, ठीक है, और ये कब की बात है? दो मिलियन ईयर्स अगो की। तो सबसे पहले ड्रायोपाइथेकस, रामापाइथेकस, और अब कहानी किसकी आई है? ऑस्ट्रेलोपाइथेसिन या ऑस्ट्रेलोपाइथेकस की आई है, ठीक। It shows they hunted with stone weapons but essentially ate fruit. Evidences जो थे वो ये शो कर रहे थे कि हाँ भाई ये हंट करते थे बट मोस्टली ये फ्रूट्स वगैरह ही खाते थे। सम, सॉरी, हाँ जी, तो some of the bones among the bones discovered were different. This creature was called the first human like being, the hominid, and was called Homo habilis. Now this is very very important again. किसको बोला गया था कि it is first human like, uh, कह सकते हैं बीइंग। तो human like being the hominid, the hominid किसको बोला गया था सबसे पहले? सो होमो हैबिलिस को बोला गया था। Okay, so Dryopithecus, Ramapithecus, Australopithecus and, uh, Homo habilis. Homo habilis was the first human like being और दी होमिनिड। यहाँ पे आप देख सकते हैं, ये आप लोगों के सामने ऑस्ट्रेलोपाइथेकस है जो कि दो मिलियन ईयर्स पहले मिले थे एंड दे वॉक्ड अपराइट। तो यहाँ पे आप इनकी हाइट, सॉरी वॉकिंग पोजीशन भी देख सकते हैं, अपराइट होकर के चल रहे हैं। एंड यहाँ पे आप देख सकते हैं this is Homo habilis. The brain capacities were 650 to 800 cc Homo habilis की। They probably did not eat meat. Fossils discovered in Java in 1891 revealed that next stage is Homo erectus. So Homo habilis के बाद क्या आया? होमो इरेक्टस आया। कितने साल पहले? 1.5 मिलियन ईयर्स अगो पहले। अब थोड़ा आप देखोगे तो जाहिर सी बात है कि वॉकिंग पोस्चर में चेंज आ रहा है, उनकी एक्टिविटीज़ में चेंज आ रहा है, बट धीरे धीरे ब्रेन कैपेसिटी भी इंप्रूव होती जा रही है। पहले ब्रेन कैपेसिटी कितनी थी? 650 टू 800 सीसी, लेकिन होमो इरेक्टस के अंदर जो ब्रेन कैपेसिटी थी it was around 900 CC. So brain development भी काफ़ी ज़्यादा हो रहा है एंड दैट्स वाई, uh, मतलब जैसे अगर हम अपनी बात करें तो हमारी ब्रेन कैपेसिटी काफ़ी अच्छी खासी है and we are the smartest organisms. तो ब्रेन कैपेसिटी भी इंक्रीज होती जा रही है। लेकिन सीक्वेंस भी याद रखना है कि सीक्वेंस क्या क्या है। डायरेक्टली एनसीईआरटी में जो चीज़ें लिखी हुई है ना, इसको एग्जाम में लिख कर क्या हो गया, नंबर नहीं कटेंगे। तो <clears throat> Dryopithecus, Ramapithecus, Australopithecus, Homo habilis and उसके बाद होमो इरेक्टस। Now होमो इरेक्टस जो थे दे एट मीट। ओके, चलो ठीक है, इन्होंने मीट वगैरह खाया था। <clears throat> Now the Neanderthal mans
With brain size of 1400 cc lived near East and Central Asia between 1 lakh to 14,000 year back. So एक लाख या चालीस हज़ार के आसपास क्या देखे गए, नियंडरथल मैन्स देखे गए, जो कहाँ पे रहते थे, एशिया में रहते थे। सो अफ्रीका से now we are in Asia, ये भी चीज़ों का ध्यान रखना है। सो होमो इरेक्टस, होमो इरेक्टस की ब्रेन कैपेसिटी कितनी थी, 900 थी। एंड उसके बाद आ गए हमारे नियंडरथल मैन, जिनकी ब्रेन कैपेसिटी कितनी थी, चार सौ और चौदह सौ सीसी थी। They use hides to protect the body and buried their dead. तो कहीं ना कहीं जैसे जैसे ब्रेन डेवलप हो रहा है उस तरीके से एक्टिविटीज़ भी डेवलप हो रही है, चेंज हो रही है। Homo sapiens across in Africa and move across continents and develop करे कितने, इनटू डिस्टिंक्ट रेसेस। ठीक है, सो अब नियंडरथल के बाद क्या हुआ, होमो सेपियंस अफ्रीका में देखे गए एंड वो डिफरेंट कॉन्टिनेंट्स पे गए और distinct races, races in the sense की मतलब अलग अलग जो मतलब जैसे कुछ हम कहते हैं कि ब्लैक्स हैं, वाइट्स हैं, या अफ्रीकन है, एशियन है, इटालियन है, या ऑस्ट्रेलियन है, अमेरिकन है, डिफरेंट रेसेस में वो इवॉल्व हुए। During ice age between 75,000 to 1000 years ago modern Homo sapiens arose. So एक हमारे होमो सेपियंस पुराने वाले थे, अभी हम कहते हैं होमो मॉडर्न होमो सेपियंस या होमो सेपियंस सेपियंस के भी कहते हैं। ठीक है, so prehistoric cave art developed, एक मिनट रुको, हम्म, prehistoric cave art developed around 18,000 years ago. One such cave painting by prehistoric human can be seen at Bhimbetka rock shelter in Raisen district of Madhya Pradesh. So सबसे पहले जो केव पेंटिंग वगैरह देखी गई थी इंडिया के अंदर वो भीमबेटका रॉक शेल्टर में देखी गई थी मध्य प्रदेश में। एंड एग्रीकल्चर जो है कहीं ना कहीं वो 10,000 साल पहले शुरू हुआ था। And human settlement started, the rest of what happened is part of human history of growth and decline of civilizations. So ये सारी चीज़ें दे रखी हैं। बाकी यहाँ पे भी आप देख सकते हैं, ये हमारे होमो सेपियंस वगैरह दिखा रखे थे, ये यहाँ पे होमो हैबिलिस है, ओके। उसके बाद यहाँ पे होमो हैबिलिस के बाद नियंडरथल मैंस दिखा रखे हैं, फिर यहाँ पे मॉडर्न ह्यूमन दिखा रखा है। नियंडरथल मैन के बाद जो होमो सेपियन आए थे, ठीक है, जो डिफरेंट रेसेस में इवॉल्व हुए, उनके अंदर कुछ खास वो चेंजेस नहीं थे। फिर उसके बाद मतलब होमो सेपियन सेपियंस बने, जो मॉडर्न ह्यूमन्स आए, तो वो भी मतलब थोड़े बहुत सिमिलर ही थे। तो नियंडरथल में और मॉडर्न होमो सेपियंस के अंदर आप कुछ खास डिफरेंस देखेंगे नहीं, एक्टिविटी का डिफरेंस देखेंगे, ब्रेन डेवलपमेंट का डिफरेंस देखेंगे। आप कह सकते हो विद टाइम उन्होंने खुद को इंप्रूव कर लिया and it turn into modern homo sapiens, ठीक है, तो ये भी कह सकते हैं। सो यहाँ पे हमारा जो ह्यूमन evolution वाला पार्ट है वो फ्री, अ, मतलब पूरा का पूरा कवर होता है। अब इसमें कुछ है नहीं। ह्यूमन लीनिएज की जो ये पूरी की पूरी साइकिल है इसका ध्यान रखना है ना, तो किस तरीके से चल रही है ऑस्ट्रेलोपाइथेकस, फिर होमो हैबिलिस, नहीं पहले इरेक्टस था, इन्होंने हैबिलिस के बीच में डाल दिया है। हम्म,
हमने तो NCERT में यही पढ़ा है मेरे ख्याल से, है ना? होमो हैबिलिस से पहले, एक मिनट रुको, एस्ट्रेलोपाइथेकस होमो हैबिलिस के बाद आया इरेक्टस, हाँ इरेक्टस बाद में आया, सॉरी कंफ्यूज हो गया था मैं। सो होमो हैबिलिस, होमो हैबिलिस के बाद होमो इरेक्टस, फिर नियंडरथलिस, होमो सेपियंस, मॉडर्न मैन। तो ये सीक्वेंस आप लोगों को याद रखना है। मेरा सबसे वीक पॉइंट यही है सीक्वेंस के अंदर कि I almost got confuse in every, मतलब एवरी टाइम होमो हैबिलिस और इरेक्टस में मेरा कंफ्यूजन होता है बहुत ज़्यादा, ठीक है। सो इन दोनों का ध्यान रखना कि इरेक्टस बाद में आया था, हैबिलिस पहले आया था, वरना तो दिक्कत नहीं होती है। बाकी तो अस्ट्रेलोपाइथेकस है, उसके बाद यहाँ पे नियंडरथलिस है, सेपियंस है, स्टार्टिंग में अपना ड्रायोपाइथेकस है, फिर रामापाइथेकस है, उसमें दिक्कत नहीं होगी। इन दोनों में कन्फ्यूजन होता है, सो उसका थोड़ा ध्यान रख लेना। आप ये कह सकते हैं होमो इरेक्टस थोड़े से इरेक्ट होके ज़्यादा चल रहे थे ये, एंड इरेक्ट होके चल रहे हैं तो कहीं ना कहीं अब इवॉल्व हो चुके हैं, इसलिए इरेक्ट होके चल रहे हैं, तो बाद में आते हैं, हैबिलिस से बाद में आते हैं। हैबिलिस इरेक्ट होके इतना ढंग से चल, चल लेते हैं, वो भी मना नहीं करेंगे, बट होमो इरेक्टस जो है ज़्यादा अच्छे तरीके से स्टैंड अप होकर के चलते थे। ओके, सो ये सारी की सारी कहानी थी आप लोगों के सामने जो बयां कर दी गई है। तीन पार्ट्स के अंदर आप लोगों का evolution वाला चैप्टर जो है फिनिश हो चुका है। क्वेश्चन डिस्कशन हम एक बार लाइव सेशन के अंदर कर लेंगे, सो आप कमेंट सेक्शन में बता देना कब आपको लाइव सेशन करना है, या नेक्स्ट क्लास जब होगी हमारी तो उसके अंदर हम लाइव ही कर लेंगे, है ना, ताकि आपके जो क्वेश्चंस वगैरह हैं वो अच्छे तरीके से डिस्कस हो जाएँ। उसके अंदर बायोलॉजिकल देख लूँगा मैं, मतलब अगर वो बनाना ब्रीफ अकाउंट ऑफ evolution वाला कुछ क्वेश्चन होगा वो करवाना होगा तो करवा देंगे उसका एक क्वेश्चन, ठीक है। बाकी तो सब हम लोगों ने कर ही लिया है। सो मिलते हैं आप लोगों से नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए bye bye and thank you so much.